Om Shanti and very well warm welcome to Jagdamba Bhavan Brahma Kumaris. आप सभी का तहे दिल से स्वागत है। तो I think we can start with the session now. Okay, तो सेशन की शुरुआत क्या हम एक गेम से कर सकते हैं? हम्म? आप सब पार्टिसिपेट करेंगे ना? दौड़ना बीड़ना कुछ नहीं है, आपको एक ही जगह पे बैठना है, बैठे बैठे ही गेम खेलनी है, ठीक है? तो वेरी सिंपल गेम, गेम को समझिए। हम रो वाइज जाएंगे, ठीक है? हम काउंटिंग शुरू करेंगे। लाइक सपोज यहाँ से काउंटिंग शुरू किया, वन टू थ्री फोर, इस रो में कोई नहीं है। Five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen, ऐसे जाने के बाद ऐसे आइए, फिर ऐसे ऐसे, ठीक है? समझ में आया? सिर्फ नंबर काउंट करना ईजी है, लेकिन उसमें सिर्फ एक छोटा चेंज करना है। हम्म? वन टू, जो थ्री के सीरीज के नंबर होंगे, three six nine twelve fifteen eighteen, उसमें आपको नंबर नहीं बोलना है, उसमें आपको स्माइल बोलना है और स्माइल करना भी है। Possible? One two smile, four five smile, seven eight smile. Possible? Try करें? Okay, let's start from you.
Smile. Five.
Now let's fast it. बहुत सोच समझ के नहीं, फटाफट। हाँ, कितना किया आपने? Nine. Smile, okay. No, everyone don't say smile, okay? आपको काउंट करना है, सो थ्री सीरीज का नंबर आएगा, थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व फिफ्टीन, वहां पर आपको स्माइल करना है। अदरवाइज आपको नंबर लेना है, जो भी नंबर है, ठीक है? तो आपका स्माइल हो गया, आपका सेवन आएगा,
Eight.
टेन,
Eleven. Twelve. Sixteen.
भाई जी सेवनटीन, ओके। अभी समझ में आ गई गेम? अच्छा सॉरी, आप छूट गए, कोई बात नहीं, ये ट्रायल था। अभी फटाफट बोलना है, सोच समझ के नहीं, हाँ अभी ये नंबर आएगा, ये नंबर आएगा, ये नंबर आएगा, ओके? चलो अगेन।
One. Two. Smile. Five. Six. Seven. Eight. Ten. Eleven. Sixteen. Seventeen.
ग्रेट। अभी सिंपल सा सवाल है आप सभी को, हम क्या खेल रहे थे? गेम। गेम किस लिए होती है?
स्माइल के लिए, एंजॉयमेंट के लिए। आप सच सच बताना, एंजॉय कर रहे थे या स्ट्रेस्ड हो रहे थे? कौन सा नंबर आएगा, मुझे एक्यूरेटली बोलना है, गड़बड़ नहीं हो जाए, ऐसे कुछ थॉट्स आए? आए सबको थॉट्स? तो लाइफ में भी यही चीज़ होती है। Life is very simple, life is very enjoyable, है ना। हम जितना मज़ा लूटना चाहते हैं लाइफ का ले सकते हैं, लेकिन हम उसको खेल की तरह नहीं देखते हैं। आई शुड बी परफेक्ट, ये परफेक्ट होना चाहिए, वो परफेक्ट होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, और होना चाहिए चाहिए में क्या हो जाता है? You get stressed out. होता है ऐसे। गेम को चाहे तो आप एंजॉय कर सकते हैं, या तो उसके रूल्स रेगुलेशंस में अपने आप को बांध के बहुत ज़्यादा स्ट्रेस भी हो सकते हैं। Choice is always yours. Life को देखने का नज़रिया हर कोई अपना डिसाइड करता है, कोई स्टैंडर्ड फॉर्मूला है नहीं उसके लिए, है ना। जो जैसे अपनी सोच अनुसार देखना चाहता है वैसे लाइफ को देख सकता है। तो आज का जो हमारा मेन टॉपिक है स्ट्रेस फ्री लिविंग। सबको स्ट्रेस है, तभी तो आए हैं आई गेस, है ना, फ्री होने के लिए। अच्छा, स्ट्रेस फ्री लाइफ हो सकता है?
Yes.
Good, so you are very optimistic all of you, good. हाँ, हो सकता है। जैसे क्या होता है कि अगर हमें कोई बीमारी हो जाती है, बुखार आता है या कुछ हो जाता है, तो एक दो दिन तो हम छोटे छोटे मेडिसिन से ट्राई आउट करके देखते हैं कि हम फ्री हो जाए, लेकिन वो बीमारी थोड़ी थोड़ी बढ़ती है तो हमें अंदर से फील होता है now I am abnormal, I need to show myself to doctor. जाओ डॉक्टर से थोड़ा सलाह लो, मेडिसिन लो, है ना। लेकिन जब क्या होता है कि हर कोई थोड़ा थोड़ा बीमार होता है, हाँ, तो हमें नहीं लगता कि हम एबनॉर्मल हैं, हमें लगता है दिस इज़ नॉर्मल, क्योंकि जो मुझे तकलीफ हो रही है वो इनको भी हो रही है, इनको भी हो रही है, इनको भी हो रही है, तो मैं हटके नहीं हूँ, मैं उनका ही एक हिस्सा हूँ। तो हम उस चीज़ को एबनॉर्मल नहीं लेते हैं। सिमिलरली स्ट्रेस एक अच्छी चीज़ है या बुरी चीज़ है? श्योर, वो हम आगे थोड़ा थोड़ा डिस्कस करेंगे। Okay, let's try to define stress first. आप स्ट्रेस को डिफाइन कैसे करेंगे? अगर आपको कोई बोले स्ट्रेस क्या है भाई बताओ तो ज़रा।
Anxiety, tension.
ये सब पैरेलल नेम्स है उसके।
या फिर हमारा जो रूटीन है उसमें कुछ रुकावट आ गई, which is not as per what मेरा एक्सपेक्टेशन नहीं, ना ही मेरा गोल है, तो उसमें कुछ प्रॉब्लम आ गई,
गुड, गुड। जो हमने सोचा नहीं था कि ऐसा कुछ हो सकता है और ऑल ऑफ सडन वो हो जाता है, we get stressed out because we are not prepared for it कि ऐसा भी कुछ होगा।
Unexpected situation.
Right, very good.
Daily demand of life.
Very good. Light stage की ऑफ कर दीजिए। हाँ, कैन यू सी? स्ट्रेस की डेफिनेशन हमारे साइंस में हमने सीखी है। Stress equal to pressure divided by resilience. Pressure बाहर का दबाव, विच इज एक्सटर्नल। रेजिलियंस जिसको हम दूसरे शब्दों में कहते हैं इनर स्ट्रेंथ, इनर पावर, अपनी खुद की आंतरिक शक्ति, है ना। तो स्ट्रेस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है प्रेशर को। जितना प्रेशर बढ़ेगा उतना स्ट्रेस बढ़ेगा। लेकिन कम करना है तो क्या चॉइस है मेरे पास? कम करना है तो चॉइस क्या है? द डिनोमिनेटर, रेजिलियंस। जितना मैं अपनी आंतरिक शक्तियों को बढ़ाऊँगी, समझने की, हैंडल करने की, हर चीज़ को, उतना बाहर के प्रेशर कितने भी बढ़े, I will be able to manage with it, I can keep myself stress free. हो सकता है ऐसे? क्योंकि बाहर कौन मेरे बारे में क्या सोचता है, कौन सी सिचुएशन लेकर आने वाला है, I never know, it is not under my control. बाहर की सिचुएशंस मेरे कंट्रोल में नहीं है। मेरे कंट्रोल में क्या है? अपनी पावर्स को बढ़ाना, चाहे वो सहन करने की शक्ति हो, परिस्थिति का सामना करने की शक्ति हो, किसी को परखने की शक्ति हो, कोई डिसीजन लेने की शक्ति हो, है ना। अलग-अलग शक्तियाँ हैं हमारे पास, तो उन शक्तियों को बढ़ाना मेरे पास चॉइस है। तो आज हम जो फोकस करेंगे external pressures, I don't think we need to discuss. हाँ, उसके भी वैरायटी टाइप्स हैं। हाँ, थ्री टाइप्स ऑफ, वैसे तो बहुत सारे हैं बट जो जनरली कैटेगराइज किए जाते हैं, कहाँ कहाँ से प्रेशर्स आते हैं? घर के प्रॉब्लम्स, ठीक है, वर्क जहाँ पर हम कर रहे हैं कुछ काम काज के रिलेटेड प्रॉब्लम्स, और तीसरा सेल्फ। मैं अपने आप से बहुत कुछ एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, मुझे ऐसा बिहेव करना है, ऐसा काम करना है, ऐसे मेरे संस्कार होने चाहिए, है ना। लेकिन हम अपने आप पर काम करके अपने आप को चेंज नहीं कर पा रहे। So we have our own weaknesses which we can not overcome, है ना। तो हम खुद के लिए भी एक स्ट्रेस क्रिएट करते हैं। मुझे पता है ये गलत है, मुझे नहीं करना है, but still I am doing it, so I am creating stress for myself. समझ में आया? तो ये तीन प्रकार के मेन रीजंस हैं स्ट्रेस, जो प्रेशर डालते हैं हमारे पर। मैं ठीक ठाक चल रहा हूँ, लेकिन मेरी पत्नी, मेरा पति या मेरे बच्चों को कुछ प्रॉब्लम है, तो उसका प्रेशर इनडायरेक्टली कहाँ आ जाता है? मेरे ऊपर आ जाता है, ठीक है। बिजनेस में कुछ लॉस हो गया, बिजनेस में कुछ गड़बड़ हो गई, उसका भी प्रेशर मेरे ऊपर आ जाता है, ठीक है। सो, अभी कुछ मिथ्स है, हाँ, मान्यताएँ हैं जो गलत है स्ट्रेस के बारे में। पहली, it has natural positive part to play in modern life. कई लोगों को लगता है स्ट्रेस नहीं होगा तो हम आगे नहीं बढ़ेंगे, हमारी प्रोग्रेस ही नहीं होगी। This is a myth which people are carrying. Secondly, it is necessary to achieve peak performance. अगर मुझे कुछ बहुत बड़ा अचीव करना है, I have to be stressful. क्या लगता है?
आप अंदर में सोचिए, कोई अगर आपको ऐसा कहता है, आपको उनको ये सवाल पूछना है, आप स्ट्रेस्ड होते हो तो आप एम्पावर्ड फील करते हो या लो फील करते हो? व्हेन यू आर स्ट्रेस्ड, आपके अंदर पॉजिटिव एनर्जी जनरेट होती है या निगेटिव एनर्जी जनरेट होती है, है ना? तो जिसने भी अनुभव किया है वो फील करेगा कि हम थोड़ा सा लो फील करते हैं, अच्छा फील नहीं करते, which is it means negative energy काम कर रही है। जब एनर्जी निगेटिव काम कर रही है तो रिजल्ट पॉजिटिव हो सकते हैं? नहीं हो सकते। तो पीक परफॉर्मेंस के लिए स्ट्रेस लेने की आवश्यकता नहीं है। Third thing, it is a simply a physical phenomenon and some rest and relaxation will make it go away. हम सोचते बहुत स्ट्रेस हो गया, चलो एक मूवी देख लेते हैं, बहुत स्ट्रेस हो गया, चलो सो जाते हैं, तो उठने के बाद स्ट्रेस जाता है? मूवी देखने के बाद यू आर स्ट्रेस फ्री, या थोड़ा ड्रिंक्स ले लिए, थोड़े कुछ व्यसन की आदत हो तो उसके बाद हम फ्री हो जाते हैं स्ट्रेस से। आर वी पोस्टपोनिंग और removing? We are just postponing it. अभी नहीं सोचना है मुझे इस चीज़ के बारे में, because I am not able to focus, खुद अपना फोकस कहीं हटा नहीं पा रहा हूँ, तो मैं क्या करता हूँ, ऐसे कुछ बाहर के साधनों को अपनाता हूँ कि जो मेरे फोकस को थोड़ी देर के लिए सही, वो थॉट्स थोड़ा दूर चले जाए और जो मैं देख रहा हूँ उसमें मैं कनेक्ट हो जाऊँ, है ना। तो इसीलिए हमें कभी भी ये सम रेस्ट और ये कुछ भी स्ट्रेस को कम करने वाली बात नहीं है, ये पोस्टपोन करने वाली बात है। A little jogging, a change of diet and good holiday will banish it. ये भी मिथ है। You have to be working 14 hours a day and constantly under pressure to experience stress. लोगों को लगता है कि मैं बहुत काम करूं या कुछ ऐसा, अ, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करूं तब स्ट्रेसफुल होऊंगा। नहीं, आजकल तो छोटी-छोटी बातें हमारे लिए स्ट्रेस क्रिएट करती है। किसी के बारे में हमने सोचा होता है ये ऐसा होगा, लेकिन ऑल ऑफ सडन उसका कुछ अलग न, अ, देखते हैं हम स्वभाव, संस्कार या बात, हम डिस्टर्ब हो जाते हैं, हम स्ट्रेस्ड हो जाते हैं। तो बहुत कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं स्ट्रेसफुल होने के लिए, है ना। आज हम तुरंत स्ट्रेसफुल हो जाते हैं। Other people, situation and events are responsible for the stress. इससे एग्री है?
नहीं,
<laughs> हाँ हाँ जी, दे आर मतलब मैं बहुत अच्छा चल रहा हूँ, सामने वाले ने आकर मुझे गाली दे दी या सामने वाले ने आकर मुझे कुछ उल्टा सिल्टा कह दिया या कुछ हो गया, then I am stressed. So who is responsible?
I am, I am my reactions to that situation.
I myself I myself
Right, brother कह रहे हैं सामने वाला, विच इज़ क्वाइट नेचुरल। जो पहले थॉट हमारे मन में आता है, अब तक तो मैं ठीक था ना, तुमने ऐसा बोला, तुमने ऐसा किया तो मैं डिस्टर्ब हो गया। तो ब्लेम गेम ऑलवेज। हाँ, हम हमेशा कहते हैं ना, एक उंगली अगर वहाँ है तो चार उंगली कहाँ है, हम्म, ये देखो कहाँ इनवर्ड्स है, टुवर्ड्स मी। वाई? वो आपको स्ट्रेस देने के लिए आया है, वो आपकी मन की स्थिति को डावाडोल करने के लिए आया है। इसके लिए वो कुछ उल्टा सुल्टा बोलेगा, क्योंकि उसको क्या चाहिए आपसे? आपकी स्थिति डगमग हो जाए, आप खुश हो उससे थोड़ा नाराज हो जाए। This is what that person wants, right? But मेरे फीलिंग्स को कहाँ रखना है, कैसे रखना है, I always have a choice. ठीक है ना? जैसे ये कोई गंदी चीज़ है समझो, लेकिन मैं बड़े प्यार से आपको ऑफर कर रही हूँ, ले लो ना, ले लो ना, है ना? आप जब देख रहे हो चीज़ खराब है, हाथ गंदे हो सकते हैं, आप क्या करेंगे? कितना भी प्यारा व्यक्ति हो, हम तुरंत हाथ आगे नहीं करेंगे, कहेंगे नहीं नहीं ठीक है, है ना, मुझे नहीं चाहिए आपकी वो गंदी चीज़। कुछ, कुछ युक्ति से और कुछ वर्ड्स बोलेंगे, but you will not take it in your hands, क्योंकि आपको आपके हाथ गंदे नहीं करने हैं। सिमिलरली ये चीज़ मतलब हमारा मन है, मन को खराब करना है या नहीं करना है, चॉइस इज ऑलवेज माइन। वो फेंक रहा है कुछ, स्थूल नहीं फेंक रहा है, वो क्या फेंक रहा है? वर्ड्स के द्वारा ऐसे कुछ शब्द फेंक रहा है जो आपके दिल को लग जाए, आपका दिल हर्ट हो जाए, which is what he wants. But I can decide for myself whether I want to get hurt, मुझे दुखी होना है या नहीं होना है, चॉइस इज ऑलवेज माइन। ठीक है ना? नहीं तो फिर अगर हमने अपना रिमोट कंट्रोल शिवानी बहन के भाषा में दूसरों के हाथ में दे दिया, कोई एक है क्या लेने वाला उसको? कितने बैठे हैं आपका रिमोट कंट्रोल लेने के लिए?
पूरी दुनिया में।
पूरी दुनिया बैठी है, ले लो इसका रिमोट, इसको रुलाओ, इसको दुखी करो, इसको ये करो, उसको वो करो। सो बेटर अगर मैंने भी किसी और के रिमोट कंट्रोल पकड़ के रखे हैं, let me keep it aside, और एक ही रिमोट कंट्रोल मुझे अपने हाथ में लेना है स्वयं का। Let me decide my own mind state. मुझे खुश रहना है, दुखी रहना है, कैसे रहना है, मैं अपने लिए डिसाइड करूंगा, मैं दूसरों के लिए कुछ नहीं डिसाइड करूंगा, लेकिन मैं अपना रिमोट कंट्रोल अपने हाथ में लूंगा, मेरी मन की स्थिति का। हर परिस्थिति में यू, जैसे देखो आपने कई बार ये थॉट पढ़ा होगा, जो लोग खुश रहते हैं इसका मतलब ये नहीं कि उनके लाइफ में सब कुछ परफेक्ट है। खुश क्यों रहते हैं? क्योंकि इम्परफेक्शन के साथ खुद को परफेक्ट रखने की कला उनको पता है। ऐसे नहीं कि उनके लाइफ में कोई चैलेंजेस नहीं है। They, everyone in today's life, everyone has different types of challenges. उसको ब्रॉडली कैटेगराइज किया है, बीमारियां हैं, शरीर की बीमारी इटसेल्फ इज अ चैलेंज। आजकल हम देखते हैं कोई भी ऐसा नहीं है जो हंड्रेड परसेंट बीमारियों से मुक्त है, है ना। तन की प्रॉब्लम्स है, मन की तो ढेर सारी प्रॉब्लम्स है, है ना। मन में भी कई अलग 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 बीमारियां, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ईर्ष्या, द्वेष, घृणा, ये सारी मन की बीमारियां हैं, वो भी बहुत सारी लगी हुई है। तीसरा, धन की प्रॉब्लम्स कौन है जो छूटा हुआ है, है ना। मेजॉरिटी लोगों को धन कमाने की चिंता है, और जिनके पास बहुत है, क्या वो खुश है? जिनके पास करोड़ों पड़े हुए हैं, अब्जों पड़े हुए हैं, they are the happiest people in the world. आप उनके लाइफ में झाँक कर देखना, है ना, आपको लगेगा आपकी लाइफ बेटर है, ठीक है ना, क्योंकि धन सुख नहीं लाता है। धन आपको कंफर्ट दे सकता है, comfort is a different thing, comfort is for the body. Mind के लिए क्या चाहिए? हैप्पीनेस, जो धन खरीद नहीं सकता। अगर ऐसा होता तो मार्केट में ये सारी चीज़ें बिकती थी, शांति इतने रुपए किलो, सुख इतने रुपए किलो, आप पैसे फेंको लेके जाओ, शांति लेके जाओ, खुशी लेके जाओ, प्रेम लेके जाओ, लेकिन ये चीज़ें मार्केट में नहीं मिलती हैं, ठीक है ना, क्योंकि ये धन से खरीदी नहीं जा सकती है। इसलिए धन की भी प्रॉब्लम मनुष्यों को है। चौथी, जन अर्थात relationships. Everyone is going through some problem through their relationship, चाहे वो क्लोजली कनेक्टेड लोग हो, चाहे वो बिजनेस में रिलेटेड लोग हो, है ना, रिलेशनशिप में कुछ ना कुछ ऊपर नीचे है, ठीक है। तो इसीलिए हम कहते हैं कि हम कभी भी दूसरों को अपने स्ट्रेस के लिए ब्लेम ना करें। And the last thing, you have to be a doctor to diagnose and treat stress. लोगों को लगता है मैं बहुत स्ट्रेसफुल हो गया हूँ, चलो डॉक्टर के पास, maybe doctor will be able to help me. No doctor can help you in such situations, you have to help yourself, ठीक है। Okay, the next thing, stress factors क्या है, क्यों स्ट्रेस जनरेट होता है? The first thing, no quality time with the self. हम अपने साथ जो क्वालिटी टाइम स्पेंड करना चाहिए, सारा दिन तो हम अपने साथ ही है। आप यहाँ आए हो तो खुद के साथ भी तो बैठे हो, सबके साथ भी बैठे हो। Throughout the day there is only one companion and that myself, I am always with me. But मैं अपने लिए क्वालिटी टाइम नहीं निकाल रहा हूँ। जैसे हम दूसरों के साथ अपॉइंटमेंट लेते हैं, आज इतने बजे हम यहाँ यहाँ मिलेंगे, इस इस टॉपिक पर बात करेंगे, एक दूसरे से पूछेंगे how are you feeling well, why not well, है ना, जो भी है। तो कभी ना कभी हमें थोड़ा टाइम निकाल के खुद के साथ भी बैठना है। आज how are you feeling yourself, आज आपको खुशी महसूस हो रही है, थोड़ा लो फील हो रहा है, थोड़ा कैसा फील हो रहा है। So you have to check yourself. और जैसे हम दूसरों को बहुत मदद करते हैं ना, अगर कोई स्ट्रेसफुल नज़र आता है, दुखी नज़र आता है, तो हम थोड़ा काउंसलिंग भी कर लेते हैं, छोड़ यार ये तो सब होता रहता है लाइफ में, तू पॉजिटिव बन जा, तू पॉजिटिव सोच। तो हम क्या ऐसी बातें खुद के साथ करते हैं? So we need to spend that quality time. Quality time में मेडिटेशन भी आता है, क्वालिटी टाइम में कुछ मोटिवेशनल चीज़ें सुनना, देखना, वो सारी चीज़ें आती हैं, which motivates you, which energizes you, that is the quality time. The next thing, when you do not want to do something, stress कब होता है? मेरे ये काम करने की इच्छा नहीं, लेकिन मुझे करना पड़ रहा है, ये मेरे लिए मजबूरी बन चुकी है, देन वी फील अंदर से स्ट्रेसफुल। लेकिन कोई चीज़ मेरी करने की चाह है और मैं कर रहा हूँ तो आई डोंट फील स्ट्रेस, ठीक है। Third thing, when you think excessively, ये तो कॉमन प्रॉब्लम हो गई आजकल। बात होती इतनी सी, सोचते कितना है, ढेर सारा, कुछ घंटे, कुछ दिन, कुछ हफ्ते, और कई बार तो एक चीज़ को पकड़ के हम महीनों सालों तक भी सोचते रहते हैं। ठीक है, ये मेरे साथ हुआ तो क्यों हुआ, नहीं होना चाहिए था, ऐसा होना चाहिए था, या जो भी। So excessive thinking is one of the main factor of stress. Concentrating more on what others think, ये एक बीमारी बहुत है। मैं अपने आप में तो खुश हूँ, लेकिन कोई आकर मेरे, मुझे अंदर से लगता है ये मेरे बारे में क्या सोचते होंगे, ये मेरे बारे में क्या सोचते होंगे, उनकी ओपिनियंस मेरे बारे में क्या है, दैट मैटर्स फॉर मी, है ना। तो हमें कभी भी खुद ऐसे जियो जो जीने में मुझे मज़ा आए, लेकिन लोग आपको अच्छा भी बोलने वाले होंगे और बुरा भी बोलने वाले होंगे। There will be always both ways. कभी आपको ऐसे लोग नहीं मिलेंगे जो हमेशा आपके बारे में अच्छी ही बातें करेंगे। So don't depend on others opinion. आप अपने आप को परफेक्ट बनाते जाओ, अच्छा बनाते जाओ, सबके साथ अच्छा संबंध रखो, अच्छा सोचो। लोग क्या सोचते हैं इसके बारे में हमें चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। And then when one tends to imagine a lot, when you expect too much from others, when there is an inability to perform a given task, किसी ने आपको कुछ आकर काम दिया है लेकिन आप अपने आप को कैपेबल फील नहीं कर रहे हो कि मैं कर पाऊंगा, देन ऑल्सो स्ट्रेस अंदर से आता है, यार करना पड़ेगा, कैसे करूँ, क्या करूँ, ठीक है ना, इस टाइप के थॉट्स आना। अभी stressors, it's not the situation but thinking about the situation again and again, that is stressful. Situation जो भी आनी है आपको, जैसे एग्जाम है, फॉर एग्जाम्पल, सिंपल एग्जाम्पल है ना, मुझे एग्जाम परफॉर्म करना है, एग्जाम परफॉर्म करूंगा तभी पर्टिकुलर सर्टिफिकेट या जो भी मुझे डिग्री मिलनी है मुझे लेनी है, तो करना तो है, लेकिन बार बार एग्ज़ाम देनी है, एग्ज़ाम देनी है, तीन घंटा बैठना है, इतना लिखना है, ऐसा करना है, वैसा करना है, तो thinking instead of preparing for the exam I am taking stress for the exam कि मैं क्या करूँ, कैसे करूँ, मैं तो आ, अगर कुछ सामने से सवाल आया मैं परफॉर्म कर पाऊँगा या नहीं, अच्छा जवाब, राइट जवाब दे पाऊँगा कि नहीं, उसके प्रति बार बार सोच के अपने आप को तकलीफ देना, that is the stress. It's not the situation but thinking about the situation again and again, हाँ, creates the stress. The real cause, जैसे हमने कहा ना, बाहर का कोई चीज़ जिम्मेवार नहीं है आपके स्ट्रेस के लिए। द रियल कॉज क्या है? These are the things. हमारे अंदर कोई फियर हम कैरी कर रहे हैं, हमारे अंदर कोई इनसिक्योरिटी है या एंगर है या attachment, ego, lack of trust, many thing, ये मेरी कमजोरियां हैं। बाहर की कोई चीज़ मेरे लिए स्ट्रेस क्रिएट नहीं करी, मेरी कमजोरियां मेरे लिए स्ट्रेस क्रिएट कर रही है। नाउ प्रॉब्लम क्या होती है स्ट्रेस से? Very well experience. First thing, dysfunction of many organ systems, especially the heart, blood vessels, adrenals and immune system. आप सभी को पता है हार्ट ब्लॉकेजेस आज बहुत कॉमन चीज़ हो गई है। हार्ट ब्लॉकेजेस सिर्फ कोलेस्ट्रॉल या खान पान के ऊपर नीचे की चीज़, आपने डॉक्टर के पास कभी भी गए होंगे, मेजॉरिटी डॉक्टर्स आपको क्या कहते हैं, आपकी बीमारियाँ क्या हैं? They use a one particular word. हाँ जी, लाइफस्टाइल इश्यूज, राइट? जिस एग्जैक्टली जिसको कहते हैं psychosomatic diseases. Psychosomatic disease, psyche मतलब मन, मन का तन के ऊपर जो प्रभाव पड़ता है, और स्पेशली पॉजिटिव थॉट का नहीं, बीमारियाँ क्रिएट करने के लिए वो निगेटिव थॉट्स होते हैं। जब वो शरीर के ऊपर उसका इम्पैक्ट पड़ता है तो किसी ना किसी बीमारी का रूप ले लेता है। जैसे कई लोग कहते हैं जब हार्ट ब्लॉकेजेस होते हैं, जब आपने किसी पास्ट की बात को बहुत लंबे समय तक होल्ड करके रखा है, इसने मुझे इतना दर्द दिया था, इसने मेरे साथ उस समय ऐसा व्यवहार किया था, वो शायद व्यक्ति गुजर भी गया होगा, वो सिचुएशन गुजर के 25 साल भी हुए होंगे, but I am holding the same energy, negative energy till now in my heart, in my mind. So what it will create? Blockage. और जितना उसके ऊपर सोचते जाएँगे, स्ट्रेस लेते जाएँगे, सोचते जाएँगे, स्ट्रेस लेते जाएँगे, वो ब्लॉकेज धीरे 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 बड़ा होता जाएगा। एंड then बाईपास करो या और कुछ करो, वो सारे ऑप्शंस आपको ढूंढ। ये मैंने वन एग्जाम्पल दिया, बट एवरीथिंग, एवरी एवरी बीमारी, जो बीमारी हमारे पास आती है, it's somewhere the result of stress on your body, ठीक है ना। इसीलिए डिसीज जो है ना, बहुत सुंदर वर्ड है। डिसीज को आप थोड़ा ब्रेक करो, डिस प्लस ईज। जब ह्यूमन में से इजीनेस निकल जाता है ना, being easy with everyone, you know, वो नेचुरल जो संस्कार है वो कहीं ना कहीं दूर चला जाता है, तो डिसीज आ जाता है। क्योंकि आजकल ना कई लोग कहते हैं कि जैसे छोटा बच्चा होता है ना, छोटा बच्चा सबको अच्छा लगता है, है ना, एकदम छोटा, जिसको अभी दुनिया का कोई ज्ञान नहीं है। Why he attracts to us? No, why we get attracted to him? Innocence, purity, right, realness. वो जो है सो है, वो आपको खुश करने के लिए कुछ चेंज नहीं कर रहा है। उसको जब रोना आएगा तभी रोएगा, वो नहीं देखेगा अरे इतने लोग हैं, इतने लोगों के बीच में रोऊं कैसे, आवाज़ कैसे करूं, मैं डिस्टर्ब तो नहीं कर रहा हूं। No, he is what inside outside same, अंदर बाहर बिल्कुल सेम है, जो है वो एक्सप्रेस करता है, है ना। तो उसका वो इनोसेंस हमको उसकी तरफ खींचता है। लेकिन जैसे जैसे हम बड़े होते हैं तो क्या होता है, धीरे धीरे जैसे वो बच्चे दुनिया वालों को देखता है, आजू बाजू वालों को देखता है, या उसको कभी पेरेंट्स या कोई और सिखाता है तुमको ऐसे बिहेव नहीं करना है, यहाँ ऐसा नहीं होना करना चाहिए, वहाँ ऐसा नहीं करना चाहिए, तो धीरे धीरे वो नारियल बन जाता है। नारियल मतलब
बाहर से स्ट्रांग हो जाए,
बाहर से स्ट्रांग, सख्त, है ना।
सख्त हो जाए,
और एक मीनिंग है उसका, ना प्लस रियल। अब तक वो कैसा था? अब तक वो कैसा था? रियल, जो लग रहा है बिल्कुल वेरी नेचुरल, वेरी ट्रांसपेरेंट, जो है सो है। मैं आपको खुश करने के लिए कुछ चेंज नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। दुनिया में ये फैशन चलता है तो मुझे वैसे कपड़े पहनने चाहिए, दुनिया में ये हेयर स्टाइल चलता है तो मुझे भी वैसी हेयर स्टाइल करनी चाहिए। He is not bothered about other things, you know. लेकिन जैसे जैसे हम बड़े होते हैं वी स्टार्ट बॉदरिंग। मैं कौन सा ड्रेस पहनूंगा तो लोगों को अच्छा लगेगा, मैं कौन सी हेयर स्टाइल करूंगी तो लोगों को अच्छा लगेगा, यू नो, शो ऑफ वाली लाइफ। अगर मैं आपको कुछ प्रैक्टिकल एग्जाम्पल बताऊं, क्योंकि हमारे यहाँ काउंसलिंग भी चलता है। कई लोग आजकल तो बहुत सारी समस्या है संसार के अंदर, वैरायटी वैरायटी प्रकार की संसार, और उसमें डिवोर्स केसेस आप सभी जानते हैं, उसका रेट दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, जबकि everyone is choosing their own husband. आज पहले तो चलो शादियां तय की जाती थी, है ना, अभी तो शादियां खुद भी खुद, खुद ही तय करते हैं कि मुझे कौन अच्छा लगता है। और फिर 6 मंथ्स, 2 मंथ्स, 1 ईयर, बहुत लॉन्ग पीरियड हो जाता है उसके साथ चलने में, और बात कहाँ तक आ जाती है? डिवोर्स तक। तो ऐसी भी केसेस हमारे पास आती हैं, और जब हम उनको काउंसलिंग करते हैं, बात करते हैं, नंबर शेयर करते हैं, यहाँ बात आई है डिवोर्स की, लेकिन अगर हम उनके स्टेटस देखेंगे, अगर हम उनका डीपी देखेंगे व्हाट्सएप पे, क्योंकि हम इंटरेक्शन करते हैं ना व्हाट्सएप पे, फोटो क्या होते हैं, जिन देख के लगेगा इनके जैसा हैप्पी कपल दुनिया में नहीं है। इतने सुंदर सुंदर फोटो, कहीं घूमने गए होंगे, कहीं क्या किया होगा, वो फोटोज दुनिया को दिखाने के लिए है, और रियल लाइफ में क्या चल रहा है? डिवोर्स चल रहा है। एक दूसरे के साथ रह नहीं पा रहे, एक दूसरे के साथ संस्कारों को मैच नहीं कर पा रहे। This is the reality of the life. So हम दिखावे पे नहीं जाएं, है ना, अपनी लाइफ को बेटर करने के लिए जो चीज़ें ज़रूर है उनको हम अपनाएं। So psychosomatic diseases, chaotic thinking, effect on relationship. लो, क्या रिलेशनशिप पे हम स्ट्रेस है तो हमारे रिलेशनशिप पे इफेक्ट आएगा कि नहीं? कोई अच्छे से बात करने के लिए आ रहा है, टाइम निकाल के मुझे मेरे साथ कुछ टाइम स्पेंड करने के लिए आया, लेकिन अंदर से मैं किसी बात को लेकर स्ट्रेस्ड हूँ, तो वो जितना हैप्पी मूड में आए शायद मैं उतना उसके साथ इंटरेक्ट नहीं कर पाऊंगा, because I am stress myself, ठीक है। देन लो एफिशिएंसी, आपकी वर्क एफिशिएंसी पे क्या हो जाएगा, उसका असर आएगा। आप जितना पहले अच्छे परफॉर्म करते थे, अब आपका परफॉर्मेंस डाउन होता जाएगा। लैक ऑफ क्रिएटिविटी, क्योंकि क्रिएटिविटी के लिए माइंड फ्री चाहिए, free from all the stressful things and everything, then the mind can give miracles. लेकिन अगर माइंड पूरा स्ट्रेसफुल है तो कोई भी क्रिएटिविटी काम नहीं कर सकती है। इनअप्रोप्रिएट और डिलेड डिसीजंस, समय पर जिस समय जो डिसीजन लेने चाहिए थे वो ले नहीं पाते हैं, पोस्टपोन करते रहते हैं या जल्दी जल्दी में कुछ गलत डिसीजन ले लेते हैं। ठीक है, अब बहुत सारा स्ट्रेस के बारे में बात कर लिया, which we already know, which we already experience. Now let's talk about how to get free from the stress. ठीक है, शायद वो भी आपको पता है, हम आपको बस रिवाइज कराएँगे, <clears throat> पक्का कराएँगे। ठीक है, so how to overcome stress, changes किस लेवल पे लानी है? हमें क्या लगता है बाहर से शुरुआत करो, अच्छा अच्छा बिहेव करना शुरू करो, अच्छा अच्छा बोलना शुरू करो, लेकिन आपको किसी भी चीज़ का रिजल्ट परमानेंट चाहिए तो हम बीज से स्टार्ट करें, सीड लेवल से स्टार्ट करें। क्योंकि अगर आपके घर में कोई ऐसा पौधा आता है जो आपको नहीं चाहिए, ठीक है, तो आप क्या कर रहे हैं, वो जैसे बढ़ रहा है कटिंग कर रहे हैं, वो जैसा बढ़ रहा है कटिंग कर रहे हैं, वो बढ़ता ही रहेगा क्योंकि आपने बीज को अभी तक वहाँ रखा है, है ना। जब तक बीज है तब तक ना उसके पत्ते या अनवांटेड ब्रांचेस निकलती रहेगी, आप कब तक कट करेंगे? बेस्ट इज उसको रूट से उखाड़ कर निकाल दो, तो वापस बढ़ने की बात ही नहीं आएगी। तो स्ट्रेस को भी चेंज करने के लिए हम ऊपर ऊपर की बातों की तरफ ध्यान नहीं देंगे, हम रूट कॉज तक जाएँगे। Where exactly and how it is getting created and how can I get relief from it, right? तो we will change from the bottom that the consciousness level. Consciousness क्या है? Can anybody define consciousness? इसको दूसरा पैरेलल शब्द है awareness, being aware of the self. अभी तक हम खुद से ही अनजान हैं, हमारे पास पूरी दुनिया की नॉलेज है, इलेक्शन में आज कौन क्या हुआ, किस सिटी में क्या हुआ, किस राज्य में क्या हुआ, we are very well aware about everything. वो उस, उसने उसके बारे में क्या कहा, उसने उसका रिप्लाई क्या दिया, we know everything through social media. Can social media help you to find out yourself? उसके लिए मुझे खुद थोड़ा टाइम निकाल के बाहरी दुनिया से डिटैच होके अपने अंदर की दुनिया में जाना पड़ेगा। There is a beautiful inner world which I am, I am not getting time to travel. और जब तक मैं इनर वर्ल्ड में ट्रैवल नहीं करता, मैं एक्सटर्नल वर्ल्ड चेंज नहीं कर सकता। So spirituality helps you there to change your inner world. ठीक है, what is it?
So who am I? Consciousness level is who am I? First knowing the self before knowing the world. Know the self. So यहाँ डायरेक्टली हम स्पिरिचुअलिटी की कुछ बातें करते हैं। आज तक मैं अपने आप को क्या समझ रहा था या समझता हूँ? This is what I am, this body, this personality is my identity, right? Spirituality tells you more than this. थोड़ा सा और डीपर लेवल पे लेके जाती है। ये बॉडी कितना समय हमारे साथ चलेगी?
सांस चलेगा।
जब तक सांस चलेगी तब तक। सांस कब तक चलेगी?
गारंटी नहीं है।
गारंटी नहीं है, लेकिन सांस चलाने वाला कोई तो होगा ना जो बॉडी में बैठा है। हम्म, अब वो शब्द आ गया, आत्मा। Have you heard about आत्मा? पहले जब आत्मा शब्द सुनते थे तो क्या होता था? डर लगता था, क्योंकि आत्मा मतलब भटकती हुई आत्मा, इतना ही पता था हमें, है ना? अंधेरे में भटकती हुई आत्माएँ होती है, जंगल में जाओ तो भटकती हुई आत्माएँ होती है, you know, evil souls, we heard about the evil soul, but do you know that you yourself is a soul? हम जब किसी के अंतिम संस्कार के लिए जाते हैं, वो व्यक्ति गुजर गया है, उसके अराउंड बैठते हैं, उसके डेड बॉडी सामने होती है और हम प्रे करते हैं इस आत्मा को शांति मिले, राइट? ये प्रे होती है ना। हम क्या ये प्रे करते हैं कि इसके शरीर को शांति मिले? हम ये हाँ, प्रे करते हैं कि बाबा आ, जो भी मतलब इसके अराउंड जो भी था वह शांत हो जाए? नहीं, वी आर वेरी स्पेसिफिक। किसको शांति चाहिए? आत्मा। किसकी? इसकी, जो ये रोल प्ले कर रही थी, एक्स वाई जेड, जो मेरे सामने डेड बॉडी के सामने पड़ा हुआ है, इसको शांति मिले। So two things very clear, शांति शरीर को नहीं चाहिए थी, है ना? और जिसको चाहिए थी वो है, तभी तो हम कहते हैं उसको मिले। शांति मिले मतलब ही स्टिल एग्जिस्टिंग, राइट? बस यही डिफरेंस हमें समझना है। अब तक जिस डेड व्यक्ति के साथ हम मिलते थे, बातें करते थे, कुछ इंटरेक्शंस करते थे, बॉडी सिर्फ माध्यम था। इंटरेक्ट कौन कर रहा था? The soul within the body. जो रिलेशनशिप हमने निभाया वो बॉडी नहीं प्ले कर रहा था, वो सोल उस बॉडी के थ्रू एक्सप्रेस कर रही थी अपने आप को। What we are doing here through body, expressing our feelings. अंदर में मन में क्या विचार चल रहा है मुख के द्वारा हम बोल के सुनाते हैं, कुछ बिहेवियर द्वारा सुनाते हैं, कुछ संस्कारों द्वारा दिखाते हैं। तो body is the media to express, but किसको एक्सप्रेस किया जा रहा है? सोल को, जो अंदर में बैठी हुई थी। तो डेड बॉडी और लिविंग बॉडी में डिफरेंस क्या है?
डेड बॉडी और लिविंग, अभी अभी जिंदा था, अभी अभी मर गया, अब बॉडी तो सेम ही है, डिफरेंस क्या हो गया?
सोल निकल गया।
Exactly, absence of soul is day being dead, presence of soul is living. तो इसीलिए कॉन्शियसनेस जिसकी हम बात कर रहे हैं, वहाँ पे दो चीज़ें आती हैं, एक ही चीज़ आती है, दैट्स द सोल। सो हम लोग ह्यूमन बीइंग कहलाते हैं अपने आप को। क्या डेड बॉडी को कभी ह्यूमन बीइंग कहा गया है? लिविंग बीइंग को ह्यूमन बीइंग कहा जाता है, ठीक है। Where two parts are there, human plus being. Human ये जो शब्द है एक लैटिन वर्ड है ह्यूमस, उससे डिराइव हुआ है, एंड ह्यूमस मीन्स मिट्टी, इसलिए हम शरीर को क्या कहते हैं? मिट्टी का पुतला एक दिन मिट्टी में मिल जाएगा, ठीक है ना। तो ह्यूमस मीन्स ये मिट्टी का पुतला, जो हड्डी मांस का पुतला दिखाई दे रहा है लेफ्ट में, बट इसकी वैल्यू कब है? जब इसको चलाने वाली शक्ति आत्मा उसके अंदर प्रेजेंट है। So humus plus being, being is something living, being is a energy. जैसे यहाँ सब कुछ चल रहा है, लाइट चल रही है, फैन एसी चल रहा है, जो भी चल रहा है, क्यों चल रहा है? Because some energy is driving this, electrical energy is driving this. जैसे वो इलेक्ट्री इलेक्ट्रिसिटी को बंद किया गया या चली गई तो सब कुछ बंद, ठीक है। वैसे हम अभी तक बहुत अभिमान में हैं, मैं ऐसा हूँ, मैं वैसा हूँ, मैं ऐसा हूँ, कब तक? जब तक आत्मा बैठी है तब तक ही। फिर मैं कितना बड़ा बिजनेसमैन था, मैं तो करोड़पति था, मेरे तो इतनी प्रॉपर्टी थी, मैंने तो इतने लोगों का प्यार पाया, इतना सारे लाइक्स पाए, इतने सारे फॉलोअर्स पाए, लेकर जाएँगे अगले जन्म में? लेकर जाएँगे? इसलिए क्या डायलॉग कहते हैं, खाली हाथ आए थे खाली हाथ जाएँगे। कौन आया था खाली हाथ?
शरीर।
शरीर लेकर आए थे पिछले जन्म का। जो ये कपड़ा था ना, इस शरीर को हम चोला बोलते हैं। जैसे हम रोज ड्रेस बदलते हैं, यहाँ रोज बदलते हैं, ये शरीर कुछ सालों के बाद बदलना होता है, पचास साल, सत्तर साल, अस्सी साल, नब्बे साल, सौ साल, लेकिन ये कॉस्ट्यूम को क्या करना होता है? चेंज करना होता है, ठीक है ना। कौन चेंज करता है? आत्मा। आत्मा अजर अमर अविनाशी है, it never dies because it's an energy. Energy का एक लॉ क्या पता है आपको? Energy can not be created nor destroyed. Energy को बैठ के कोई प्रोड्यूस नहीं कर सकता, ना उसको खत्म कर सकता। Energy can be only transfer from one form to another, ठीक है। Soul is a energy which is driving this body.
जैसे दुनिया में बहुत सारे साइंस में एनर्जीज है, electric energy, mechanical energy, solar energy, there are different types of energy. So human body को ड्राइव करने के लिए जो एनर्जी चाहिए उसको कहते हैं soul, source of universal light, S O U L, source of universal light, source of unique light, because we are self are unique beings. आपकी जैसे डुप्लीकेट निकाल के दिखाओ ना, दिखने में कोई वैसा मिलेगा ना नेचर वाइज कोई वैसा मिलेगा। कुछ एक फैक्टर कॉमन होंगे नेचर में, लेकिन हंड्रेड परसेंट इस सिचुएशन में ये भी ऐसा सोच रहा है, ये भी ऐसा, हर सिचुएशन में दोनों एक जैसा सोच रहे हैं, ऐसा होगा? कभी नहीं होता है। इवन जुड़वा देख लो आप, आजकल ट्विंस होते हैं, देखने में मुश्किल से मैच होंगे, लेकिन अगर मैच होते भी है तो नेचर कैसे होता है? Contrast, different choices are different, संस्कार are different, everything is different, because उसका कनेक्शन बॉडी से था ही नहीं, because they two different souls from two different backgrounds came into the same home same time, that's the only thing common. ठीक है, तो हम लोग अभी क्या पक्का करेंगे? We are not bodily beings. इसका अहंकार नहीं करना है। ये मिट्टी का पुतला है, इसको कितना भी सजाओ या कितना भी कुछ करो, एक दिन ये मिट्टी में मिल जाना है। और आज हमारी पूरी लाइफ कहाँ फोकस्ड है?
शरीर पे।
उसको खिलाओ, उसको पिलाओ, उसको कंफर्ट्स दो, उसको सजाओ, उसका शो ऑफ करो, सारा life body conscious world, this world is totally body conscious. और आज जितने भी सारे दुख हैं, somewhere the result is being body conscious. इसलिए काम वासना बढ़ रही है दुनिया में, क्रोध बढ़ रहा है, लोभ बढ़ रहा है, क्योंकि बहुत सारी डिमांड्स है अभी बॉडी की, ये भी चाहिए, वो भी चाहिए, वो भी चाहिए। लोभ बढ़ रहा है, अहंकार बढ़ रहा है, ईर्ष्या बढ़ रही है, because competition is there, you know. So ये सारे चीज़ें जिन्होंने हमारे जीवन को दुखी किया है या स्ट्रेसफुल किया है, the root cause is considering yourself body and just focusing on the body. अब स्ट्रेस फ्री होने के लिए थोड़ा फोकस अब हम अपनी इनर डिमांड्स के ऊपर फोकस करते हैं। ठीक है, वो इनर डिमांड्स क्या है? अभी we have a two personalities, one is innate self, other is acquired self. अभी मैं आपको आपका परिचय पूछूं, आप क्या-क्या बताएंगे? इन जनरल मैं क्या, कोई भी आपको मिलता है, जब आप फर्स्ट टाइम उनको अपने आप को इंट्रोड्यूस करते हो, what all things you introduced commonly? Name,
Background, profession,
profession, कास्ट, एड्रेस, अगर मैं बहुत ही शॉर्ट फॉर्म में कहूँ, नाम, धाम और काम। बेसिक ये तीन चीज़ें बोलते हैं। मेरा नाम ये है, मेरा धाम अर्थात मैं Pune में पर्टिकुलर एरिया से हूँ, Pune के बाहर वाले से मिलते हैं तो मैं Pune का हूँ, विदेश वालों को मिलते हैं तो मैं भारतवासी हूँ, डिपेंडिंग ऑन that. ठीक है, हम नाम, धाम और काम करता क्या हूँ, मैं स्टूडेंट हूँ, मैं प्रोफेशनल हूँ या मैं और कुछ हूँ, जो भी है। तो मेनली तो ये तीन, फिर उसके अलावा तो बहुत सारी है। मैं इस जाति का हूँ, मैं इस धर्म का हूँ, मेरी बिलीफ सिस्टम ये है, मेरी हॉबीज़ ये है, मैं so and so and so, but the three things, नाम, धाम और काम। ठीक है, तो वो सब कुछ आता है एक्वायर्ड सेल्फ में। नाम कब मिला आपको? जब आपको ये शरीर मिला, आत्मा को जो नया नया, देखो एक छोटी सी जर्नी को समझते हैं हम। माँ के गर्भ में बच्चे का शरीर तैयार हो रहा है, ठीक है, तो एटलीस्ट चार पाँच महीने वहाँ कोई मूवमेंट्स नहीं होती है। हम्म, जो भी मूवमेंट शुरू होती है वो फोर फाइव मंथ्स के बाद होती है। क्यों? क्योंकि वो कार है। हम इसका एग्जाम्पल कार के साथ करते हैं। कार जब मैन्युफैक्चर हो रही होती है, ड्राइवर जाता है टेस्ट ड्राइव करने के लिए। अब तो मैन्युफैक्चर हो रही है ना, उसको पहले बनने तो दो, फिर उसके बाद टेस्ट ड्राइव लेंगे, उसको यूज़ करेंगे कार को। वैसे शरीर भी एक कार की तरह है जो माँ के गर्भ में तैयार होता है। जब उसका स्ट्रक्चर चार पाँच महीने में तैयार होता है साइंटिफिकली, तब उसमें आत्मा जिसको उस फैमिली में आना है, उन आत्माओं के कनेक्शन में, वो कहा तो पुराना वाला छोड़ना पड़ेगा कॉस्ट्यूम, है ना, वो वाला तो लेकर नहीं आने वाली। पुराना वाला कॉस्ट्यूम उधर डेथ हो गई, वो सोल उड़ के कहाँ आ गई, इस माँ के गर्भ में, इस जो छोटू का शरीर है उसमें आकर बैठ गए। ठीक है, अब नया नया शरीर मिला है या गाड़ी मिली है तो ड्राइव तो करेगा ना, तो फिर किक्स, छोटी किक्स, ये वो जो महसूस होती है माँ को पेट के अंदर, इसका मतलब ड्राइवर आ चुका है। छोटी गाड़ी का ड्राइवर छोटा आ चुका है। वो छोटा नहीं है, वो छोटा नहीं है, क्योंकि जहाँ कहीं उसने शरीर छोड़ा है वो शायद अस्सी साल का था, नब्बे साल का था या सत्तर साल का था, आपको पता है कौन से एज में उसने शरीर छोड़ा, लेकिन आया अभी छोटे से शरीर में है। ठीक है ना। अब जैसे ही वो एंट्री करता है माँ के घर में, what is the first thing he acquired? Yes, the body. क्योंकि उस बॉडी के अंदर प्रवेश किया उसने, the first thing he acquired is the body. Body मिलने के साथ साथ बाकी सब कुछ मिल गया। कैसे? अब बॉडी को जन्म देने वाले माता पिता कौन थे? वो बन गए मैं उसके माता पिता। फिर माता पिता के और कोई संबंधी थे, वो उसके और संबंधी बन गए। माता पिता का जो घर था वो उसका घर बन गया। माता पिता ने जो नाम दिया और जो सरनेम था वो सरनेम मिल गया। So this is all acquired.
अंडरस्टैंडिंग? आज तक हम अपने एक्वायर्ड सेल्फ को अपनी रियल आइडेंटिटी मानते आए हैं, which is true at some extent. For others it's fine, I should have some name, I should have some city to stay, कुछ घर होगा, कुछ प्रोफेशन होगा, दैट इज ऑल ट्रू। लेकिन ये टेम्पररी है, इतना याद रखो, this is all temporary identity. Acquired self is a temporary identity, ठीक है, चेंज होने वाली आइडेंटिटी है। देखो कई बहनें हैं जिनका शादी से पहले नाम अलग होता है, शादी के बाद सरनेम भी बदल जाता है। हस्बैंड को लगता है पहले वाला नाम ठीक नहीं था, मैं तुम्हारा नाम भी चेंज कर देता हूँ, तो क्या वो पर्सन बदल गया? ही स्टिल सेम, सिर्फ नाम बदल गया। तो वो मेरी आइडेंटिटी कैसे हो सकती है जो बदलती है? मैं तो वही हूँ ना, नाम बदला है सिर्फ। रहने का स्थान पहले मैका था, अब ससुराल, एड्रेस चेंज हो गया। प्रोफेशन वाइज शायद मैं पहले कुछ और थी, शादी के बाद मुझे लगा हस्बैंड का बिजनेस ज्वाइन करना है, I join husband business, my profession change हो गया। सो क्या ये टेम्परेरी आइडेंटिटी मेरी आइडेंटिटी हो सकती है? मैं तो मैं हूँ ना, मैं जो सोचती हूँ, जो मेरे संस्कार है, जो मेरी थॉट प्रोसेस है, this is what I am, right? तो ये डिफरेंस समझ में आ रहा है आपको, innate self and acquired self. आज तक हम एक्वायर्ड सेल्फ जिसमें ego, role, images, possessions, bodily relationship, position, achievements, सब कुछ, वो सब एक्वायर्ड सेल्फ में। इनेट सेल्फ में क्या आता है? <clears throat> सोल, आत्मा, spirit, essence, point of light, energy. Very important thing, आत्मा किस चीज़ से बनी है, क्योंकि हमारे स्ट्रेस में यहाँ ये चीज़ें हमें मदद करने वाली है। हम मन की बातें करते हैं, मन की बातें करते हैं, मन को कभी देखा है आपने? हम कहते हैं मेरा मन बड़ा स्ट्रेसफुल है। Have you seen your mind? है ना? हम कई बार कहते हैं डोंट माइंड, लेकिन है कहाँ माइंड? क्या हमने अपना माइंड देखा है? क्या हमने दूसरों का माइंड देखा है? तो क्या वो एग्जिस्ट करता है? क्या जो चीज़ें दिखाई नहीं देती क्या वो एग्जिस्ट करती है?
हाँ, करती है।
दुनिया में ऐसी कई चीज़ें हैं जो दिखाई नहीं देती, बट उनका प्रेजेंस हम फील करते हैं, है ना? जैसे अब आप कहो, कोई कहे हवा है, हाँ कहेंगे दिखाओ दिखाओ कहाँ है हवा, हवा को दिखाया जा सकता है? हम कहेंगे फील करो, आपको ठंडा फील हो रहा है, आपको ये फील हो रहा है, वो पर्दे उड़ रहे हैं, वो पत्ते हिल रहे हैं, इसको हवा कहते हैं, ठीक है ना? वो दिखाई नहीं दे रही, but I can feel it. जैसे कोई फूल है, फूल का कलर देख सकती हूँ, फूल का, अ, ये रूप देख सकती हूँ, लेकिन फूल का फ्रेग्रेंस, फूल की खुशबू वो तो लेनी पड़ती ना, वो तो महसूस करने वाली चीज़ है। सिमिलरली हमारे अंदर भी जो अभी तक हम आइडेंटिटी समझ रहे थे वो विजिबल आइडेंटिटी थी, लेकिन जो हम रियल है वो इनविजिबल आइडेंटिटी है, that I am a soul.
गेटिंग मी? तो जैसे शरीर के अपने अपने ऑर्गन्स है, हाथ है, पैर है, आँखें हैं, सब कुछ है, वैसे जो अंदर की आत्मा है उसके पास भी तीन सटल ऑर्गन्स है, सूक्ष्म ऑर्गन्स है, जिसको कहते हैं मन, बुद्धि, संस्कार। शब्द तो नए नहीं है, we many times talk about this. इसकी बुद्धि ऐसी है, इसकी बुद्धि वैसी है, ये बुद्धिवान है, ये कम बुद्धि वाला है। हम संस्कारों की बात करते हैं, इस बच्चे को अच्छे संस्कार दिए गए, उस बच्चे के संस्कार अच्छे नहीं हैं। सो ये टर्मिनोलॉजीज हम बहुत बार यूज़ करते हैं, but we haven't seen it directly. ये हमने महसूस किया है जब उसके कांटेक्ट में आते हैं, इसका बिहेवियर अच्छा है, इसकी चलन अच्छी है, तो संस्कारों को हम फील करते हैं। बुद्धिमत्ता कितनी है उसको फील करते हैं कि कैसे डिसीजंस लेता है, कैसे चीज़ को देखता है, किस पर्सपेक्टिव से देखता है। तो बुद्धि को हम जज कर सकते हैं, देख सकते, सुन, महसूस कर सकते हैं। और मन की जो बात हमने की, everyone knows we have a mind, where what's the job of mind? काम क्या है मन को? एक ही काम है, सोचना, सोचना, सोचना। कितना सोचना उसको पता नहीं है, कहाँ फुल स्टॉप लगाना है, कहाँ डायरेक्शन को चेंज करना है, कितना डेप्थ में जाना है, कुछ नहीं। ठीक है, तो जो हम इनर वर्ल्ड की बात कर रहे थे, दैट इज इनेट सेल्फ, जो मैं ओरिजिनली हूँ अंदर से, that's the inner world. It's a private area which involves our feelings, emotions and ideas. Everyone has feelings within them, everyone has different ideas, है ना? तो ये सारे कहाँ डिफाइन हो रहे हैं? अंदर, इनर वर्ल्ड में। It's my inner environment which becomes instrumental for all responses to the world. क्यों हम इनर वर्ल्ड पे ध्यान दे रहे हैं? क्योंकि मैं बाहर वालों को कैसे रिस्पॉन्स करता हूँ। जैसे भाई कह रहे हैं ना, किसी ने मुझे गाली दी तो मुझे गुस्सा आएगा, मुझे मेरी हालत थोड़ी, स्टेज थोड़ी ऊपर नीचे होगी। तो तीर फेंका गया था बाहर से, लेकिन मुझे कौन सा तीर देना है, कैसा तीर फेंकना है रिटर्न में, choice is mine. So external world से कुछ भी आएगा, बट रिस्पॉन्स कौन कर रहा है? Inner world. Getting me? तो इसीलिए इनर वर्ल्ड से हमें थोड़ा कनेक्ट होना है, इसको एम्पावर करना है, क्योंकि हमने स्ट्रेस को क्या डिफाइन किया? What was the definition of stress? You remember? Stress equal to pressure divided by resilience. Pressure, different different work pressure, home pressure, self pressure बाहर से आ रहे हैं, और मुझे इन सारे स्ट्रेस को कम करना है तो रेजिलियंस को, इनर पावर्स को बढ़ाना है। और इनर पावर्स को बढ़ाने के लिए पहले अपने आप को जानना पड़ेगा कि फिर मैं अपनी पावर्स को बढ़ा सकता हूँ। ठीक है, तो अभी हम जो आत्मा की बात कर रहे थे, आत्मा तीन चीज़ों के द्वारा इस शरीर से कार्य करती, क्योंकि आत्मा अलग है, he doesn't belong to this bodily world, क्योंकि वो दिखती नहीं है, शरीर दिखता है, शरीर विनाशी है, आत्मा अविनाशी, both are different identities but both are working together. तो मन क्या करता है, दोनों के फंक्शनैलिटीज अलग अलग है। बॉडी हाथों से काम करेगी, पैरों से चलेगी, आंखों से देखेगी। आप मुझे बताइए, आंखें देखती है या कौन दे, शरीर देखता है या आत्मा देखती है?
आत्मा
आत्मा देखती है शरीर के थ्रू, आँखों के थ्रू।
आप जिनको पता है वो ना जवाब दे तो अच्छा है, लेट अदर्स थिंक। या तो देख कौन रहा है? आप देख रहे हो, आप सुन रहे हो, आप हो कौन? क्या शरीर देख रहा है? शरीर सुन रहा है? शरीर इस ठंडक को महसूस कर रहा है? क्या लगता है कौन है?
सो
हाँ जी,
शरीर के अंदर तो कोई ऐसा बैठा है जो ये सब महसूस कर रहा है, लेकिन
राइट। जैसे हम डेड बॉडी की बात कर रहे थे, जब हमारे सामने कोई डेड बॉडी होती है उनकी आँखें कभी खुली रह जाती है। कहते हैं ना प्राणों से, आँखों से प्राण चले गए, आँखें खुली होती तब वो क्या देखता है मेरे अंतिम संस्कार में कौन कौन आया है, कहाँ से आया है। हाँ, आप उसके अराउंड बातें करते हो कुछ भी, अरे बड़ा अच्छा बंदा था, सारा जन्म भले हमने उसको अच्छा नहीं कहा हो लेकिन मरने के बाद ज़रूर उसको अच्छा कहेंगे, ठीक है ना। तो फिर अराउंड उसके खड़े रह के मीठी मीठी बातें करते तो क्या उसके कान सुनते हैं, अच्छा ये मेरी तारीफ कर रहे हैं या मेरी ग्लानि कर रहे हैं, है ना। उसको आग में डालते हैं। अभी देखो इतनी छोटी सी उंगली को आग के नज़दीक लेके जाओ, तुरंत पीछे ले लेंगे। अब पूरी की पूरी बॉडी आग में जा रही है, no one is stopping it. What I am trying to say, शरीर सिर्फ माध्यम है, शरीर में कोई फीलिंग्स नहीं है, शरीर में कोई इमोशंस नहीं है, नहीं तो वो डेड बॉडी को हम आग में डाल ही नहीं सकते थे, ठीक है ना। तो अभी हम देख रहे हैं आंखें खुली है, शरीर की आँखें सिर्फ माध्यम है, विंडोज है ये। जैसे आत्मा अगर ओनर है, मालिक है, तो ये उसका घर है रहने का, तो घर को विंडोज होती है बाहर देखने के लिए। तो ये दो आँखें क्या है हमारी? विंडोज, जिसके थ्रू हम दुनिया को देखते हैं, कौन क्या कर रहा है, कौन क्या कर रहा है, ठीक है ना। लेकिन ये विंडोज द्वारा देखने वाला कौन है? हम थोड़ी कहेंगे विंडोज देख रही सारी दुनिया को, विंडोज नहीं देख रही है, मालिक जो बैठा है अंदर वो विंडोज के थ्रू देख रहा है। डिफरेंस समझ में आ रहा है, है ना। कान है सुनने के लिए, डेड बॉडी में भी कान थे, वो बेचारा सुन नहीं पा रहा है, इसका मतलब कान तो सुन ही नहीं रहे थे, आत्मा सुन रही थी इस माध्यम द्वारा। तो आत्मा अंदर में बैठ के इस बॉडी को चला रही है सुनने का। आप कह रहे साँसें है तब तक हम जिंदा हैं, अब सांस भी कौन ले रहा है? अंदर की साँसें कैसे चल रही है? समवेयर इज देयर कि जो अंदर में ऑक्सीजन को ले रहा है, फेंक रहा है, काम कर रहा है, तो कौन कर रहा है ये? Soul is doing all that, getting me? तो सोल का पहला हिस्सा है, तीन हिस्से हैं, मन, बुद्धि, संस्कार। ये कोई विजिबल ऑर्गन्स नहीं है जैसे शरीर के विजिबल ऑर्गन्स है। These are invisible but actually impacting our whole inner world. मेरी पूरी थॉट प्रोसेस, मेरे संस्कार, मेरा दुनिया को देखने का नज़रिया, दुनिया के साथ व्यवहार करने का नज़रिया, सब इन तीन चीज़ों के ऊपर डिपेंड है। हम्म? तो थोड़ा-थोड़ा हल्के से जागते, मन विचार करने की शक्ति जो हमने कहा, मन का काम है सोचना। मन में सोच कहाँ से आती है?
हम्म, चलो ये मैं तो मैंने थोड़ा डिस्प्ले कर दिया। आप बताओ, सोच थॉट्स कहाँ से आते हैं? थॉट्स तो आते हैं, हम सबको पता है, कहाँ से आते होंगे?
जो सुनते हैं, देखते हैं।
सराउंडिंग्स।
हाँ, सराउंडिंग से। जो मैं देख रही हूँ उसके अकॉर्डिंगली आ सकते हैं, जो मैं सुन रही हूँ उसके अकॉर्डिंग आ सकते हैं, या फिर मेरे अराउंड कुछ हो रहा है वो महसूस करते हुए मेरे थॉट चल सकते हैं। ठंडी लग रही है, गर्मी लग रही है, कुछ हो रहा है, है ना। तो कुछ सोर्सेस है थॉट्स के। तो विचारों के स्रोत क्या है? एक तो इंद्रियों का प्रभाव, क्या देख रहे हैं, क्या सुन रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं, वो इंद्रियों का प्रभाव। कुछ मान्यता है, बिलीफ सिस्टम, सांप देखा दूर है, लेकिन हमने पहले से बिलीव कर लिया कि सांप मतलब काटना ही है, तो जैसे ही सांप को देखेंगे अंदर थॉट्स आना शुरू हो जाएँगे, कहीं काटेगा तो नहीं, कहीं मेरे पास तो नहीं आ जाएगा, तो थॉट्स तो आने लगे ना अंदर में। तो किस ये थॉट्स को ट्रिगर किसने किया? जो मेरी बिलीफ सिस्टम थी उसने ट्रिगर किया। या कोई व्यक्ति आता है, मैंने उसके बारे में पहले से कहीं से सुन के रखा है, ये ना अच्छा बंदा नहीं है, तो जैसे मैं उसको दूर से देखूँगी मेरे थॉट चलने शुरू हो जाएँगे, ये मेरे से आके कोई उल्टी सुल्टी बात तो नहीं करेगा, ये ऐसा तो नहीं करेगा। So who provoke those thoughts? Getting me? मेरी मान्यताएँ, ठीक है। थर्ड थिंग इज पूर्व स्मृतियाँ। अच्छा, थर्ड थिंग इज हमारी पूर्व स्मृतियाँ, पास्ट एक्सपीरियंसेस, जो हमने पास्ट में कुछ एक्सपीरियंस किया है वो। और फिर चौथे प्रकार के थॉट है क्रिएटिविटी, क्रिएटिव थॉट्स, है ना, जो हम खुद प्लान करके कुछ थॉट्स क्रिएट करते हैं। सो दिस इज आवर, ये मन, मन क्लियर हो गया, ठीक है। अभी मन के थॉट्स को डिफाइन किया गया है। मन में जो थॉट्स आते हैं किन किन प्रकार के आते हैं,
पॉजिटिव, नेगेटिव।
है ना, ये चार प्रकार, वैसे तो बहुत टाइप्स के आते हैं, लेकिन हमने ब्रॉडली कैटेगराइज करने का प्रयत्न किया है। पॉजिटिव, निगेटिव, आवश्यक, अनावश्यक, नेसेसरी एंड अननेसेसरी, ठीक है। अभी इसके डिटेल में मैं बहुत नहीं जाती हूँ, बट शॉर्ट में पॉजिटिव विच एनर्जाइजेस यू, वो थॉट आया, आपने एनर्जी फील की तो वो पॉजिटिव है। जो थॉट आने क्रिएट अंदर हमें आने के बाद मेरी एनर्जी लो होती है, हम्म, मैं तो वीक हूँ, मेरा तो, मैं तो ठीक ही नहीं हूँ, मेरा खानदानी ठीक नहीं है, मेरी पर्सनैलिटी ठीक नहीं है, वो जैसे थॉट आता है तो आई फील लो, वो सारे निगेटिव थॉट्स। अनावश्यक कौन से होंगे? अननेसेसरी थॉट्स,
आपसे रिलेटेड ही नहीं है।
अनरियलिस्टिक जो है, जो कुछ होने वाला नहीं उसके बारे में अननेसेसरी सोचना।
एग्जैक्टली या बहुत तीन प्रकार के होते हैं। पास्ट में कुछ हुआ उसका चिंतन अभी कर रहे हैं, क्यों हुआ, किस लिए हुआ, ऐसा नहीं होता, वैसा नहीं होता। अब वो तो हो चुका ना, आप सोच के थोड़ी जाके पीछे जाके हम चेंज कर सकते हैं। I can't change, I can learn the lesson but I can't change the situation, but still I am thinking today about the past, that is a waste of time. So it is wasteful thoughts, unnecessary thoughts. और फिर समझो फ्यूचर की चिंता कर रहे हैं, अभी तो चलो कमा रहा हूँ, आगे जाके मेरी, अ, कमाई बंद हो गई तो, मेरी जॉब चली गई तो, मेरा बिजनेस छूट गया तो, अभी तो नहीं छूटा है ना, you are still working, you are still performing, लेकिन फ्यूचर की चिंता करना है ना अननेसेसरी। अभी तो प्रेजेंट आपके हाथ में, मेहनत आपके हाथ में, आप डिसाइड करो आपका फ्यूचर क्या होगा, लेकिन वो चिंता वो भी वेस्ट और निगेटिव में चली जाती है। अभी मैं प्रेजेंट में हूँ, प्रेजेंट में मैं क्या वेस्टफुल थॉट्स क्रिएट कर सकती हूँ, करती हूँ प्रैक्टिकली। तीन शब्द, परदर्शन, परचिंतन, परमत। बैठी हूँ, चाहो तो अपने लाइफ को बेटर बनाने के लिए या कुछ अच्छा सोच सकती हूँ, बट मैं सोच क्या रही हूँ, इन्होंने ऐसे कपड़े क्यों पहने हैं, ये ऐसा क्यों चल रहा है, ये ऐसा क्यों काम कर रहा है, is it my business to think about it? हर एक वही पहनता है जो उसको अच्छा लगता है, हर एक वही करता है जो उसको अच्छा लगता है, लेकिन मैं यहाँ बैठ के उनकी चिंता कर रहा हूँ, ऐसा क्यों कर रहा है, वैसा क्यों कर रहा है, तो I am wasting my time and energy, wasteful thoughts. And fourth type of, हाँ, जो आवश्यक, हम सारा दिन में पॉजिटिव पॉजिटिव तो नहीं सोच सकते ना, सारा दिन भी निगेटिव निगेटिव भी तो नहीं सोचते हैं ना। कुछ ऐसे थॉट है जो सोचना ज़रूरी है। फॉर एग्जाम्पल, यहाँ आपको आना था तो you tentatively plan your schedule, मुझे इतने बजे यहाँ से फ्री होना पड़ेगा, इतने बजे घर से निकलना पड़ेगा, इतने बजे यहाँ पहुँचना है, इसके जाने के बाद क्या करना है, so you have planned out. तो ये निगेटिव भी नहीं था, वेस्ट भी नहीं था, लेकिन पॉजिटिव भी नहीं था कि बहुत कुछ पॉजिटिव थिंकिंग किया, but it was necessary. Getting me? So हम मैक्सिमम जो सारा दिन में हमारे थॉट्स घूमते हैं, या तो पॉजिटिव में थोड़ा बहुत, मैक्सिमम आवश्यक और वेस्टफुल। ठीक है, अब धीरे धीरे हमारी लाइफ की क्वालिटी को बेटर बनाने के लिए, स्ट्रेस सिचुएशन को इजीली हैंडल करने के लिए मुझे पॉजिटिव का स्टॉक बढ़ाना पड़ेगा। ठीक है ना, जितना पॉजिटिव सोचूँगी दुनिया की बातें उतना मेरे ऊपर असर करना कम करेंगी। ठीक है, अच्छा, अभी बुद्धि, बुद्धि का काम क्या है? निर्णय करना, विश्लेषण करना, चुनना, अमा-, अनुमान लगाना, you know, discriminate the things, जज द थिंग्स, एनालिटिकल जो होती है, लॉजिकल जो होती है, वो बुद्धि होती है। हम्म? और तीसरी बात, संस्कार जो आत्मा में आती है। संस्कार क्या होते हैं? हमारी आदतें। हाँ, हम कहते हैं ना इसकी आदत ही है, वो ऐसे ही बात करता है, वो ऐसे ही बिहेव करता है, इसकी आदत ही ऐसी है। सो ये आदतें एक संस्कार के रूप में कहाँ स्टोर्ड होती है? आत्मा के अंदर। तो जब आत्मा एक शरीर छोड़कर दूसरे शरीर में जाती है, क्या लेकर जाती है साथ में?
तीन चीज़ें, मन, बुद्धि, संस्कार। इसको हम अपनी अविनाशी प्रॉपर्टी कहेंगे। बाकी हम जो स्थूल प्रॉपर्टी कितनी भी कमा रहे हैं, चलो इस जन्म में जितना यूज़ करेंगे उतनी काम में आएगी, अगले जन्म में ये मुझको लेकर जानी नहीं है, लेकिन मुझे अगले जन्म में जो लेकर जाना है और इस जन्म में मुझे हेल्पफुल है, ये तीन चीज़ों के ऊपर अगर मैं फोकस करूं, मन को पॉजिटिव विचारों से भर दूं, बुद्धि को यथार्थ बनाऊं जो राइट डिसीजंस ले राइट टाइम पर, है ना, और तीसरा संस्कारों को डिवाइन बनाऊं, संस्कारों को ऐसा बनाऊं जो मुझे जीने में मज़ा आए और मेरे साथ जो लोग जी रहे हैं उनको मेरी कंपनी में मज़ा आए। This is how the my life quality should be. तो हम थोड़ा सा अगर अपना ध्यान इन तीन चीज़ों की क्वालिटी को बेटर बनाने में देंगे, हम ऑटोमेटिक स्ट्रेस फ्री हो जाएंगे। ऑटोमेटिक। क्यों? क्योंकि मैं अपने पॉजिटिविटी को बढ़ा रहा हूँ, ठीक है। दूसरा, बुद्धि को, बुद्धि को डिवाइन बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा? डिवाइन नॉलेज। बुद्धि इज बुद्धि ना, उसको नॉलेज चाहिए, उसका फूड क्या है? नॉलेज। जितना अच्छा आप पढ़ेंगे, देखो सोशल मीडिया पे सब कुछ अवेलेबल है, अच्छी बातें भी अवेलेबल है, खराब बातें भी अवेलेबल है। चॉइस इज माइन कि मैं क्या देख रहा हूँ, क्या सुन रहा हूँ। तो मुझे अपनी लाइफ की क्वालिटी को बेटर बनाना है तो क्यों ना मैं इंस्पिरेशनल वीडियोस, मोटिवेशनल थिंग्स को सुनूँ, पढ़ूँ, तो ऑटोमेटिक वो मोटिवेशन मेरे लाइफ में काम करना शुरू करेगा, ठीक है ना। तो बुद्धि को हम डिवाइन बना सकते हैं। और थर्ड थिंग, अपने संस्कारों को, हैबिट्स को। हाँ, कई लोग कहते हैं ना स्वभाव वाला औषध नहीं, इज इट सो? औषध है या नहीं? कुछ भी इस बीमारी का जो स्वभाव है बस वैसा ही चलता रहेगा, और can we change it? There is always a choice to change it. स्वभाव, स्व मतलब मैं, मेरा भाव, मेरा भाव मैं बदल सकती हूँ क्योंकि मेरी आदतें मैंने ही बनाई है और इस आदतों को चेंज करना मेरे हाथ में है। तो इतनी डिटेल में अभी मैं नहीं जाऊँगी, but just we can change our sanskar. Okay, so this is three things. अब संस्कार में भी पांच टाइप है। पूर्व जन्म से जो लेकर आए, जैसे कोई मैंने कहा ना बिजनेसमैन ने शरीर छोड़ा, या आजकल हम देखते हैं छोटे-छोटे बच्चे आपने देखे होंगे बहुत सुंदर, अ, भजन गाते हैं या संस्कृत श्लोक बोलते हैं। एक नौ साल के बच्चे ने तो सर्जरी कर दी थी, फिर वो छोटू-छोटू इतने बड़े कैलकुलेशंस कर लेता है। हम सोचते हैं अरे इतनी सी उम्र में सीखा कब, ये कैसे सीखा? तो ये आत्मा पिछले जन्म में बहुत बड़ी मैथमेटिशियन थी, बहुत बड़ा कुछ थी, तो ये डीप रूटेड संस्कार लेकर कहाँ आ गई? वो छोटे से शरीर में आ गई। जैसे उसकी बुद्धि डेवलप हो गई, उसने वो सारा रिकॉर्डेड बोलना शुरू कर दिया, जो हमको मिरेकल लगने लगी, इतना छोटा बच्चा कैसे कर सकता है। भले शरीर छोटा है लेकिन वो आत्मा बहुत सारा ज्ञान लेके और रट के फिर अभी आई है।
गेटिंग मी? तो ये हमारी अविनाशी प्रॉपर्टी जो हम कैरी कर रहे हैं, तो वाई नॉट अभी क्यों ना हम अपने संस्कारों को ऐसा बनाएँ जो वर्तमान जीवन भी बेहतर बन जाए और अगले आने वाले जन्मों की भी कोई चिंता नहीं, क्योंकि यही सोल जाने वाली है, यही संस्कार लेकर वो जन्म भी बेहतर बन ही जाएगा, है ना। ये है हमारी रियल प्रॉपर्टी। तो अच्छा, ये संस्कारों के जब हम पूर्व जन्म के कुछ संस्कार, माता पिता ने दिए हुए संस्कार, संग के रंग से लगे हुए संस्कार, किन लोगों के संग में आप घूम रहे हो, फिर रहे हो, बातें कर रहे हो, कैसे लोग क्वालिटी है, जैसे कहते हैं ना birds of the same feathers flock together, है ना। तो हम किन के संग में रखते हैं उनका रंग हमारे ऊपर लग जाता है। फिर मैं अपने चॉइस से कोई संस्कार धारण करती हूँ, मुझे ये अच्छा लगता है तो बार बार रिपीट करके मैं उसको संस्कार बना लेती हूँ। और चौथा अविनाशी, अर्थात आत्मा के ओरिजिनल संस्कार। तो ये मन बुद्धि संस्कार, I am skipping little bit क्योंकि हमारी बड़ी दीदी आ चुकी है, so I will just cover in fast. आत्मा में अपनी कुछ चीज़ें हैं जो हर, जो हमने कहा ना आत्मा के एक प्रकार के संस्कार है ओरिजिनल अविनाशी संस्कार, जो हम सब आत्मा में डीपली रूटेड ऑलवेज है, और वो ये है आनंद, ज्ञान, शक्ति, शांति, सुख, प्रेम, पवित्रता। कैसे लग रहे हैं शब्द सुन के? शांति, सुख, पवित्रता, आनंद, शक्ति, प्रेम, ये शब्दों में ही कितनी एनर्जी है। आप इसको प्यार से प्रोनाउंस करो, उसके गहराई में चले जाओ, you can feel that energy itself. और ये आत्मा के ओरिजिनल संस्कार है। हम किसी भी जन्म में चले जाएं, ये सात चीज़ें हम लेकर ही घूमते हैं, इसीलिए ये चीज़ें हमें पसंद है। आप में से कौन है जिसको शांति पसंद नहीं है? हाँ, किसको ऐसे लगता है बहुत अशांत वातावरण हो वहाँ मुझे बड़ा अच्छा लगता है? Everyone is looking for peace, true peace, सिर्फ एक्सटर्नल नहीं, true peace. Silence is external, peace is internal. Silence में रहना ईजी है, लेकिन मन पीसफुल साइलेंटली बैठा होगा इसकी कोई गारंटी नहीं है। हो सकता है मन चंचल हो, मन में कोई टेंशन हो, है ना। तो पीस मतलब मन भी बड़ा शांत है, साइलेंट है, ठीक है। फिर ये सारे सात गुण जो हम जो रियल इस्टेट की बात कर रहे थे ना, being stress free by knowing your real estate. तो हमारे रियल इस्टेट क्या है?
आनंद ज्ञान
This is our real estate. अगर ये सब कुछ गवा देंगे और बाहर की वो स्टेट बहुत आ जाएगी, will you enjoy life?
Will you enjoy life? लेकिन वो बाहर की चीज़ें कम हो, लेकिन ये बहुत सारा हो आपके अंदर, बहुत सारी शांति है, बहुत सारा प्यार है, बहुत सारी शक्तियाँ काम कर रही है मेरे जीवन में, how the life will be. तो स्ट्रेस फ्री होना पॉसिबल है कि नहीं होना? तो इस रियल इस्टेट को जितना हम रियलिटी में यूज़ करेंगे, प्रैक्टिकल में यूज़ करेंगे, जितना मैं अपने बोलों में, कर्मों में शांति लाऊंगी, जितना मेरे कर्मों में मैं प्रेम लाऊंगी, आनंद लाऊंगी, शक्तियाँ यूज़ करेंगी, my life will be completely stress free. क्योंकि जैसे ही स्ट्रेस आता है ये सारी चीज़ें गुम हो जाती हैं। शांति गुम हो गई, प्रेम खत्म हो गया, शक्ति गुम हो गई, सब कुछ गुम हो गया। तो इसलिए मुझे छोड़ना क्या है इसके ऊपर ध्यान नहीं देना है, मुझे पकड़ना क्या है इसके ऊपर ध्यान दो। जैसे रूम में अंधकार है, मैं सोचूं कैसे भगाऊं, अंधकार कैसे निकालूं, कौन सा दरवाज़ा खोलूं तो रूम से अंधकार भाग जाएगा। इतनी मेहनत करने की ज़रूरत है? क्या करना पड़ेगा? रूम में से अंधकार को निकालना है, बस एक बटन ऑन करो, लाइट ऑन, अंधकार गायब। अंधकार क्या था? Darkness was just absence of light. Your job is not to remove darkness, your job is to enlighten. वहां पे लाइट अप कर दो, डार्कनेस गायब। वैसे स्ट्रेस क्या है? Absence of all this things. This is your real estate. हाँ, जो रियल इस्टेट हमको कमानी है, अविनाशी जो मैंने कहा ना, जो कभी खत्म नहीं होंगी, ये रियल इस्टेट है। अपने आप को हर सिचुएशन में पीसफुल, लवफुल, ब्लिसफुल, पावरफुल रखना, ये रियल इस्टेट है। और ये कब हो सकता है? जितना मैं अपने आप से कनेक्ट होंगी। When I know myself really, who am I, whom I belong to, getting me? तो ये सात बातें, और इसका हम मेडिटेशन, जो राजयोगा मेडिटेशन Brahma Kumaris में सिखाया जाता है, उस मेडिटेशन में इन्हीं क्वालिटीज़ के साथ आपको कनेक्ट किया जाता है जो ऑलरेडी है। क्योंकि मैंने कहा ना, हम बाहर के वर्ल्ड में ज़्यादा जीते हैं, कौन क्या, कौन क्या, कौन क्या, तो हमारी एनर्जी डिप्लीट होती है। लेकिन जितना हम इनर वर्ल्ड में जाएंगे, अपने आप को अनुभव करेंगे कि मैं शांत हूँ, शक्तिशाली हूँ, मेरे अंदर बहुत प्यार है, सोचते सोचते ही वो एनर्जी काम करना शुरू करेगी। It will start flowing from you. इसलिए पिक्चर में क्या दिखा है, आत्मा का ये स्थान है, पॉइंट ऑफ लाइट, जहाँ हमें तिलक लगाया जाता है मंदिर में, है ना, मास्टर है ना, वो इधर बैठता है। तो यहाँ से ये एनर्जी फ्लो होना थ्रू वाइब्रेशंस, वी से ना कि इनके वाइब्रेशंस अच्छे हैं, इनका ये अच्छा है, कैसे फील होता है? बात तो नहीं कर रहा कोई, कुछ दिखा तो नहीं रहा है, but we can experience what that person is thinking, that radiates the vibrations, ठीक है, जिनको हम कैच कर सकते हैं, राइट। तो अभी जब हम कह रहे थे ना real estate, peace, happiness, love, power, purity, knowledge, bliss. Lastly अभी, अभी तक हमने जैसे कहा ना, अभी तक बॉडी कॉन्शियस में थे तो बॉडी की चीज़ों का बहुत ध्यान रखते थे, उसको खाना पीना अच्छा खिलाओ, उसको रेस्ट दिलाओ, और आजकल जो डॉक्टर्स बोल रहे हैं उसको एक्सरसाइज कराओ। तीन चीज़ें ज़रूरी होती है ना शरीर को फिट रखने के लिए। लेकिन आज की दुनिया में शरीर के फिटनेस से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है माइंड फिटनेस या सोल फिटनेस। तो उसके लिए भी तो कुछ करना चाहिए, उसके लिए भी सेम चीज़ें करो। डाइट है ना, मन का भोजन क्या है, आत्मा का भोजन क्या है? Thoughts. Thoughts is a food of the soul, thoughts is a food of the mind. Mind और सोल ही, जैसे हम हाथ की बात कर रहे हैं, बात तो हाथ की कर रहे हैं, लेकिन वो शरीर की भी तो है साथ साथ। वैसे माइंड के बारे में बात करना अर्थात सोल के बारे में बात करना, इंटेलेक्ट के बारे में बात करना अर्थात सोल की, संस्कारों की बात अर्थात सोल की बात। तो यहाँ पर आत्मा को फिट रखने के लिए, माइंड को फिट रखने के लिए कौन से विचार हम अंदर में क्रिएट करते हैं, दैट क्रिएट्स द फिटनेस. अगर मेरे निगेटिव व्यर्थ ज़्यादा चलते हैं तो my mind will not be fit, है ना। तो मुझे थोड़ा अटेंशन से अच्छा सोचना और उसके लिए अच्छा अच्छा देते जाओ। जैसे हम खाते समय भी वी आर वेरी स्पेसिफिक ना, कौन सी चीज़ हेल्दी है कौन सी अनहेल्दी है। सिमिलरली मन को भी अंदर थॉट क्रिएट करने से पहले सोचो ये थॉट मेरे लिए राइट है या नहीं है, whether it's good for me और not, then only accordingly you go ahead, ठीक है। फिर स्लीप, अबे आत्मा को कैसे, रात को जब हम सोते हैं तो कौन सोता है? मन तो भटक ही रहा है सपनों के रूप में और किसी रूप में। अब इसको कैसे शांत बिठाया जाए? Meditation is the technique where you take control of your mind और मन को आप धीरे धीरे प्यारे प्यारे थॉट्स देकर शांत कर सकते हो। अभी तक हमने सोचा था मन खुद ही थॉट क्रिएट करेगा और उसको करने दो, it is not in under my control. But spirituality will teach you the technique. Rajyoga meditation is a technique where I take a control of the mind. I become a king of my mind. अब जब मेरे माइंड मेरे कंट्रोल में आ जाएगा तो क्या मैं ऐसे वैसे फालतू बातें उसमें आने दूंगा? No. So here you are becoming a master of yourself with practicing meditation by knowing your real self. Getting me? तो और एक्सरसाइज क्या है? रिलैक्सेशन। जैसे हम सारा दिन सोचते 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 बहुत थक जाते हैं, बीच बीच में ब्रेक दो। Brahma Kumaris में एक बहुत अच्छी कॉन्सेप्ट है जिसको हम कहते हैं ट्रैफिक कंट्रोल, है ना। मेडिटेशन सॉन्ग्स एक ऐप है, आप गूगल कर, आप प्ले स्टोर में जाइए, there is a one app where you will find the name traffic control, Brahma Kumaris की। ये कौन सा कंट्रोल ट्रैफिक, ट्रैफिक को कंट्रोल करती है? बाहर का ट्रैफिक नहीं, वहाँ तो लगे हुए हैं ट्रैफिक कंट्रोल के लाइट्स। ये हेल्प करती है आपके मन के ट्रैफिक को कंट्रोल करने में।
क्योंकि हम अपने मन का ख्याल रखते ही नहीं है, उसको वो सोचने देते जो उसको सोचना है, जितना देर सोचना है, जैसे सोचना है। We are not bothering about it actually, but सबसे ज़्यादा हमें उसके बारे में सोचना है कि वो सोच क्या रहा है, क्योंकि उसी के अनुसार मेरा इनर वर्ल्ड एम्पावर हो रहा है या उसके एनर्जी लेवल लो हो रही है। गेटिंग मी? तो ट्रैफिक कंट्रोल सॉन्ग्स मतलब हर घंटे में दो मिनट एक बहुत सुंदर सा म्यूजिक या सॉन्ग लगता है, when you can sit peacefully and take control of your mind thoughts. ठीक है, तो ये तीन चीज़ें। अभी, अभी यहाँ पर हम थोड़ा स्टॉप करते हैं। हमारे दीदी जी हमारे बीच में हैं, हम जोरदार तालियों से हमारे दीदी को welcome करते हैं। और हमने, हाँ, मैं दीदी को इंट्रोड्यूस करना चाहूँगी, मैं अपना सौभाग्य समझती हूँ। आइए बहन जी। हमारे आदरणीय दीदी जी का नाम सुनंदा दीदी जी है और ये करीबन 50 सालों से राजयोग का अभ्यास कर रहे हैं आप। और Brahma Kumaris में, अ, स्टेट वाइज हम जोन्स होते हैं, जैसे पूरे भारत में करीबन नौ हज़ार, अ, सॉरी, पाँच हज़ार तक ब्रांचेस हैं। तो महाराष्ट्र जोन है, कर्नाटक जोन है, दिल्ली जोन है, ऐसे जोन्स होते हैं। And under zone there are sub zones, है ना, सब जोन का मिलके एक जोन बनता है। So there is a Meera society sub zone, जो मीरा सोसाइटी एरिया है अपना शंकर शेठ रोड पे, प्लीज सिट। तो वहाँ पे वो जोन जो है, हम बहुत खुशी होती है हमें, जो दादी जानकी का बा-, बारे में हमने बात की, the last administrative head of Brahma Kumaris, तो उन्होंने शुरू किया हुआ नाइनटीन सेवेंटीज़ में शुरू किया वो मीरा सोसाइटी सेंटर है। अब उसका फैलाव इतना बड़ा है कि वह उसके अंडर करीबन 175 से ज़्यादा सेंटर्स कनेक्टेड है Brahma Kumaris के, from Nanded Parbhani area till Goa. ये बीच का जितना भी एरिया है उसमें करीबन 10 डिस्ट्रिक्ट्स आते हैं, उसके अंदर centres, sub centres around 170 branches of Brahma Kumaris, and she is looking after, she is the sub zone head of that Meera society sub zone who is taking care of this 175 branches. क्योंकि सेंटर पे बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं, उनके प्रॉब्लम्स होते हैं, हमारी जैसी बहनें होती हैं, कभी बहनों को कुछ चीज़ें सिखानी होती है, ट्रेन करनी होती है, so she is our trainer, she is our mother more of, है ना। क्योंकि जब हम, हम जैसे हम लोग यहाँ सरेंडर हैं, मेरे जैसे 10 बहनें यहाँ पर सरेंडर है, सात, छः सात भाई हैं जो समर्पित रूप से Brahma Kumaris में सेवाएँ कर रहे हैं। तो लोगों को लगता है ना घर से दूर हो गए, अभी इनका ख्याल कौन रखता होगा। So she is our mother who is taking care of everything, not only external things, but जो हम मन की बातें कर रहे थे, she is taking care of that also, कि हम हेल्दी कैसे रहे, खुश कैसे रहे, इस जर्नी में आगे कैसे बढ़े, है ना। और ये Jagdamba Bhawan जो हमारी दादी जानकी जी का ड्रीम प्रोजेक्ट है, और Brahma Kumaris का ये जो स्थान है Jagdamba Bhawan, ये Brahma Kumaris में बहुत फेमस है, क्योंकि जगदम्बा ये जो नाम है, अभी ये मास भी विशेष जून मास चल रहा है, तो Brahma Kumaris का हेड जो है फाउंडर प्रजापिता ब्रह्मा, शुरू के वीडियो में आपने थोड़ा देखा, he became an instrument to start this organization. Of course, God is the main वन, बट एक साकार माध्यम चाहिए तो प्रजापिता ब्रह्मा। तो उनके समय में जो फर्स्ट कुमारी जो समर्पित हुई हमारी जैसी, और बाद में वो एडमिनिस्ट्रेटिव हेड बनी, अ, Brahma Kumari ji, the first administrative head, उनको प्यार से हम मम्मा कहते थे। वो भी कुमारी थी लेकिन पालना माँ जैसी करती थी, तो उनको मम्मा कहते थे। और ये जो स्थान है जगदम्बा, उनके यादगार में बना हुआ है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंस रखता है। और ये स्थान के आप डायरेक्टर हैं। तो बहुत अभी ज़्यादा समय ना लेते हुए, हाँ, बहुत प्रेम की मूर्ति कहो, शांति की मूर्ति कहो, इतना बड़ा कारोबार, आप समझो आपको अगर सौ से ज़्यादा डेढ़ सौ ब्रांचेस हैंडल करने हैं, what will be your situation in handling things. Handle मतलब सिर्फ प्रोग्राम्स करना नहीं, वहाँ कुछ ऊपर नीचे होता है, कुछ भी होता है, there are thousands of things happen. लेकिन उनकी स्थिति में अभी सत्रह साल से दीदी के साथ काम सेवाएँ कर रही हूँ यहाँ पर, तो लेकिन मैंने देखा है कभी भी गुस्सा नाम की चीज़ इनके जीवन में नहीं है, जोर से बात करना उनको पता नहीं है, कभी किसी से नफरत वाली बात हमने कभी करते हुए नहीं सुना। तो एक जो डिवाइन पर्सनालिटी होती है वो क्या होती है, you can feel it. Okay, so I hand over to बहन जी, वो भी आपको थोड़ा सा बहुत अच्छा सा मार्गदर्शन, ये मैंने वो दीदी पूछ रही थी ग्रुप कौन सा है, तो मैंने जितना मैं समझ सकी उनको समझाने की कोशिश की है, but group is not important, you are all human souls and the needs are same. So over to her. Thank you. Om Shanti.
Om Shanti. आप सभी एक ऐसे स्थान पर आए हुए हैं जहाँ आपको रियल इस्टेट का पता पड़ जाएगा। शीतल बहन ने हमको कहा कि रियल इस्टेट कंपनी के लोग आ रहे हैं, तो जैसे ये शब्द उनके मुख से सुना तो हमने कहा कि बहुत सुंदर नाम है ये। हम सभी के पास दो प्रकार की स्टेट होती है, एक जो दिखाई देती है और एक जो दिखाई नहीं देती लेकिन बहुत आवश्यक होती है। तो शीतल बहन ने आप सभी को स्पिरिचुअल बातें तो बताई है, उसमें भी खास करके मैं जब यहाँ एंटर किया तो मैंने सुना कि वो स्वयं का परिचय दे रही थी कि है हम कौन।
और वो परिचय आप सभी ने अच्छी तरह सुना होगा। टॉपिक ये है आप सभी का कि स्ट्रेस फ्री लिविंग। हम सबको एक हेल्दी लाइफ जीना है नेचुरल वे में, जिसको हम कहेंगे कि लाइट होकर के रहना है, चाहे कारोबार कितना भी बड़ा हो। Brahma Kumaris में हमने सीखा, जैसे एक नाव होती है, नाव सागर में चाहिए, पानी में चाहिए, ताकि यहाँ से वहाँ जा सके। लेकिन नैया में पानी नहीं आना चाहिए, नैया पानी में ज़रूर होनी चाहिए, तभी तो जर्नी कर सकेंगे। लेकिन अगर वही पानी नैया में आ जाए तो क्या हो जाएगा? तो इसी प्रकार हमें संसार में ज़रूर रहना है, बिजनेस करना है, परिवार संभालना है, और भी कई सारी जिम्मेवारियां होती है, वो भी निभानी है। लेकिन वो सारा दिन हमारी मन रूपी नैया में ही रहेगी तो फिर क्या होगा? देखो, हम सभी ने, मतलब मैं जब बच्ची छोटी थी तब एक पिक्चर आया था जिसका नाम था रोटी कपड़ा मकान। और बचपन से सुनते आए कि व्यक्ति को क्या चाहिए, रोटी कपड़ा और मकान। लेकिन जब प्रैक्टिकल लाइफ में आए तो हमने देखा खाली रोटी कपड़ा मकान से काम नहीं होता है, एक अच्छी ज़िंदगी जीनी है रॉयल तरीके से। तो उसके साथ साथ धीरे धीरे मालूम पड़ा एजुकेशन चाहिए, तो एजुकेशन भी उसके अंदर ऐड हो गया। फिर व्यक्ति को क्या चाहिए? एजुकेटेड भी हो गया, रोटी भी मिल गई, कपड़ा भी मिल गया, मकान भी मिल गया, माँ बाप से मिलता ही है। तो हम देखते हैं कि व्यक्ति को धन चाहिए। अभी आपका सारा जो प्रयास चल रहा है, इतने लोग इकट्ठे आकर के जो काम कर रहे हैं, उसके पीछे का यही मकसद होता है कि सभी अपने अपने रीति से धन मिले, सबको संपत्ति मिले, तो धन चाहिए। अभी धन भी आ गया, एजुकेशन भी आ गया, रोटी कपड़ा मकान भी आ गया, फिर क्या चाहिए? एक अच्छा परिवार चाहिए। तो हम एक परिवार निर्माण करते हैं। लेकिन क्या इतनी बातों से हम एक समृद्ध जीवन, संतुष्ट जीवन, सुखी जीवन जी सकते हैं? बोलिए, है ना? हम लोग डिस्कशन करेंगे, नहीं ना? फिर क्या चाहिए? फिर हम लोग कहते हैं मन में शांति चाहिए, संतोष चाहिए। कहते हैं ना, जहाँ नहीं संतोष धन, वहाँ सब धन धूलि समान। तो संतोष चाहिए, शांति चाहिए, समाधान चाहिए। फिर हम कहते हैं कि चेहरे पर क्या होना चाहिए? अभी आप जो कर रहे हैं, मुस्कान चाहिए, जिसको हम कहते हैं प्रसन्न चेहरा होना चाहिए, हर्षित तो होना चाहिए, है ना? फिर हम मुख के लिए कहते हैं शब्दों में मिठास चाहिए। आजकल घरों में क्या हो रहा है? महाभारत हो रहा है ना, उसका कारण यही हो रहा है। तो शब्दों में मिठास चाहिए, फिर और क्या चाहिए? संबंधों में अपनापन चाहिए। कहने के लिए संबंध हो, वो अपनापन न हो तो भी व्यक्ति को सुखा सुखा लगता है, है ना? तो संबंधों में अपनापन चाहिए, संबंधों में स्नेह चाहिए, संबंधों में विश्वास चाहिए, संबंधों में सम्मान चाहिए, है ना? फिर इतना अगर आ जाता है तो व्यक्ति समझता है कि अब मेरा जीवन ठीक है। आप देखो, रोटी, कपड़ा, मकान, एजुकेशन, धन, मन में शांति, मुख पर मुस्कान, शब्दों में मिठास, संबंधों में सकारात्मकता कहो, संबंधों में अपनापन कहो, स्नेह कहो, रिगार्ड कहो, ये सब आ जाता है तो व्यक्ति को लगता है कि ओके। लेकिन आज ये सारा मिल रहा है क्या? नहीं। तो ये कैसे मिलेगा? चलो बाहर का तो मिल ही गया, रोटी मिल गई, कपड़ा मिल गया, मकान, धन, एजुकेशन, लेकिन जिसको हम वैल्यूज़ कहे, जिसको हम संस्कार कहे, जिसको जिसको हम सद्गुण कहे, वो कहाँ से आएंगे? चाहिए बोलते हैं, ओ शांति चाहिए, वो पीस ऑफ माइंड चाहिए, प्यार चाहिए, सम्मान चाहिए, उसको रिस्पेक्ट देना नहीं आता है, ऐसे हम बोलते हैं ना आपस में भी। तो फिर प्रजापिता Brahma Kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के अंदर एक ऐसा योगा सिखाया जाता है जिसको कहते हैं राजयोग। जिस राजयोग में मैंने तो थोड़ी बातें बताई, लेकिन जितने भी वैल्यू, एक युवा को अलग वैल्यू चाहिए, एक परिवार वालों को अलग चाहिए, एक बिजनेस का मालिक है उसके अंदर अलग वैल्यू चाहिए, एक अच्छा स्टेटस प्राप्त करना है तो अलग वैल्यू चाहिए। तो वैल्यूज़ हमने देखा है कि सद्गुण जो है वो व्यक्ति को समीप लाते हैं, सुखी बनाते हैं, श्रेष्ठ बनाते हैं, आदर्श बनाते हैं, और जो दुर्गुण है वो दूर करते हैं व्यक्ति को एक दो से। कभी-कभी फिर दुर्गुणों के कारण नफरत भी पैदा हो जाती है। तो यहाँ इस ईश्वरीय विश्वविद्यालय के अंदर राजयोगा सिखाया जाता है और राजयोग के आधार से सारे वैल्यू आपके अंदर, आपको अगर लगता है कि मेरे अंदर बहुत आनंद चाहिए, आ जाता है। आपको लगता है कि वो व्यक्ति मेरे से रूठ गया है, उसको अभी ठीक करना चाहिए, तो हम कर सकते हैं। आपको लगे कि निर्भयता चाहिए मेरे अंदर, बहुत डर है, डर निकलना चाहिए, चिंताएँ जानी चाहिए, सारा दिन इधर बहुत भारीपन आता है, निकल जाना चाहिए। तो ये सारी बातें राजयोग से सहज हो जाती है। तो क्या है ये राजयोग? राज मीन्स श्रेष्ठ, योग मीन्स कनेक्शन। इस जगत के अंदर सबसे श्रेष्ठ कौन है? कौन है? परमात्मा, जिसको हम कहे भगवान। क्यों नाम है उसका भगवान? क्योंकि वो भाग्य बनाता है। उसको ईश्वर कहते। क्यों कहते ईश्वर? क्योंकि वो ऐश्वर्यवान बनाता है।
उसको खुदा कहते हैं क्योंकि वो खुद आ जाता है। उसको अल्लाह कहते हैं। उससे अगर हम कनेक्ट हो जाते हैं तो हमारे जीवन में आह वाह वाह वाह, very good very good very good, बहुत अच्छा बहुत अच्छा आ जाता है। उसको परमात्मा कहते हैं। हम सब आत्माएँ हैं, बहन जी ने अभी परिचय दिया, और वो परमात्मा है। क्यों परमात्मा है? क्योंकि उसे जन्म और मरण नहीं है, वो अपरिवर्तनशील है। हम सब में बदल आता है। हम कभी बहुत सात्विक भी थे, फिर तामस भी बन गए, अभी, अभी तो एकदम तामस हो गए, हो गए ना तो एकदम तामस। आप में से कौन-कौन है जो चिंता नहीं करते, स्ट्रेस नहीं लेते? नहीं। देखो डॉक्टर क्या बोलता है, स्ट्रेस के कारण शुगर हो गया है आपको, है ना, स्ट्रेस के कारण बीपी हो गया है, छोड़ो स्ट्रेस, क्यों स्ट्रेस लेते हो? तो हम क्या बोलते हैं, डॉक्टर बोलना पा-, बहुत इजी है, लेकिन आप मेरी जगह पर आ जाओ तो मालूम पड़ेगा कैसे स्ट्रेस आता है, है ना? गुस्सा भी आ जाता है, है ना, चिड़चिड़पन भी हो जाता है। तो ये क्यों होता है? क्योंकि हम सब की मनरूपी बैटरी डिस्चार्ज हो गई है। हमको समझता है नहीं करना चाहिए, गुस्सा नहीं करना चाहिए, स्ट्रेस नहीं लेना चाहिए, चिंता नहीं करना चाहिए, चिड़चिड़ नहीं करना चाहिए, है ना, आवेश में नहीं आना चाहिए। कई, कई लोग हमको बोलते भी है, बहन जी हमने ना ये प्रण किया था, एक जनवरी से बिल्कुल गुस्सा नहीं करेंगे, क्योंकि मेरे गुस्से के कारण घर में बहुत तकलीफ होती है, मैं समझता भी हूँ। आठ दिन बिल्कुल नहीं किया, फिर ऐसा नौवां दिन आया, सारा निकल गया। तो चाहता है इंसान, क्यों चाहता है और क्यों नहीं कर पाता है? चाहता क्यों है? क्योंकि उसका असली वैल्यू गुस्सा नहीं है, उसका असली वैल्यू शांति है, प्यार है।
आनंद है, लेकिन वो परिस्थिति जो आती है सहन नहीं कर पाता है तो निकल आता है, कंट्रोल नहीं कर पाता है। तो हमें इस ईश्वरीय विश्वविद्यालय के अंदर ये सिखाया गया कि आप सभी हर एक राजा है, हर एक राजा है यहाँ पर। आप हर एक चेतना है, ये बॉडी नहीं है। और ये जो चेतना है ये इस इंद्रियों का राजा है, उसके अंदर कंट्रोलिंग पावर है, उसके अंदर रूलिंग पावर है, लेकिन आज वो काम नहीं कर रही है क्योंकि आप अपने को ही भूल गए हो, साथ ही साथ परमात्मा को भी भूल गए हो। तो इन दोनों को जोड़ दो। तो जोड़ने का, जोड़ना मतलब आप ये एक्सेप्ट करो कि आप चेतना है इधर। सचमुच आप आ जाओ एक सेकंड में, आप फील करो मैं पॉइंट ऑफ लाइट हूँ। और पॉइंट ऑफ लाइट जो चेतना हूँ, पीसफुल हूँ। विस्मृति हो गई है हम सबको, भूल गए हैं हम लोग। भूल करके दिखने वाली बॉडी को स्वयं समझते हैं और इस कारोबार को ही मेरा कारोबार, मेरा कारोबार, मेरा कारोबार, मेरा कारोबार, मेरे बच्चे, मेरा पति, मेरा ये, मुझे देखना पड़ता, मुझे करना पड़ता। तो हमने ये देखा परमात्मा क्या सिखाते हैं, ट्रस्टीशिप की भावना जागृत करते हैं कि आप इसी कारोबार को ट्रस्टी होके संभालो।
और स्वयं को चेतना के स्मृति में ले आओ। फिर दूसरी स्मृति है, परमात्मा मेरा पिता है। आप सभी का परमात्मा कौन है? आप परमात्मा को मानते तो है ना? मुझे मालूम है हिंदू संस्कृति के अंदर या कोई भी संस्कृति हो, भगवान के प्रति श्रद्धा तो है ही। वन परसेंट लोग होंगे जो इन बातों को नहीं मानते, फिर भी वो कहेंगे वर्क इज वर्शिप, है ना, ऐसा तो जरूर बोलेंगे। तो मैं चेतना परम पिता परमात्मा की संतान, बस इतनी आप स्मृति करो, फिर आप देखना क्या जादू होती है। भगवान को जादूगर कहते हैं ना। हमारे पास जितने लोग आते हैं, हम सातवें दिन उनको पूछते हैं, सात सेवन डेज का कोर्स होता है, उनको पूछते हैं क्या मिला आपको सात दिन में? बहन जी हम बहुत स्ट्रेस लेते थे, कम हो गया। कोई कहेंगे बहुत गुस्सा करते थे, कम हो गया। कोई कहते थे हमारा मूड ऑफ बहुत हो जाता था थोड़ी थोड़ी बातों से, अब थोड़ा ओके हो गए हैं। तो राजयोग का अभ्यास आप चाहे कोई भी हो, बिजनेस में हो, नौकरी में हो, मालिक हो, कर्मचारी हो, हाउसवाइफ हो, बच्चे हो, युवा हो, सबकी बैटरी डिस्चार्ज है। नहीं तो घरों में पहले क्या था, बड़े कहेंगे वो छोटों को मानना है। अभी उल्टा हो गया है ना, अभी छोटों का बड़ों को मानना पड़ता है, और नहीं मानेंगे तो वो क्या करेंगे पता नहीं। अभी हमको एक माता मिली डॉक्टर, उसकी लड़की भी मेडिकल में, थोड़े मार्क्स कम पड़े, तो नेचुरल है ना, माँ बाप थोड़ा बोलते हैं कि तेरे लिए इतना खर्चा कर रहे हैं, फिर तुम अभ्यास भी ठीक नहीं कर रही हो। लड़की ने क्या किया, सुसाइड। अभी माँ जीवन भर रोती है। तो क्या माँ को इतना भी अधिकार नहीं बोलने का? लेकिन व्यक्ति सहन नहीं कर पा रहा है, उसका कारण एक ही है कि ये बैटरी डिस्चार्ज है।
तो परमपिता परमात्मा हम सभी को ऐसी साधना सिखाते कि पंद्रह मिनट दस मिनट बैठो आराम से, अंदर जाओ, अंदर बहुत शांति है, अंदर इतना प्यार है जो जग के ऊपर कर सकते हो, अंदर बहुत संतोष है, अंदर बहुत सुख है, और ऐसे नहीं पावर भी है। आपके आगे कितनी भी विपरीत परिस्थिति आए, आप अच्छी तरह से उसे फेस कर सकते हो। तो ये सारी जो हमारे अंदर जो खजाना है, वैल्यूज़ है, उसको हम उजागर करें, स्मृति में लाए, अपने को परमात्मा से जोड़ दे। परमात्मा हायर अथॉरिटी है। और हम लोगों ने क्या बोला भगवान को? इतनी शक्ति हमें देना दाता, जो मन का विश्वास कमज़ोर होना, किसी से किसी का वैर न रहे, है ना। जो भी आप उस प्रार्थना के अंदर मांगते हो वो सारा राजयोग से हमारे अंदर आ जाता है। तो परमात्मा का परिचय भी बहन जी ने दिया होगा। अभी टाइम के हिसाब से मैं बताऊंगी। भगवान ने कहा, बच्चे, एक है परमात्मा, दूसरी है देवात्मा, तीसरी है धर्मात्मा, चौथी है महात्मा और पांचवी है आत्मा। तो हम सब आत्मा है। हमारे में भी जिन्होंने महान काम किया इस संसार के लिए, उनको महात्मा का टाइटल दिया गया। जिन्होंने धर्म स्थापना का काम किया, उनको धर्मात्मा का टाइटल मिला। श्री राम, श्री कृष्ण, श्री राधे, श्री लक्ष्मी, श्री नारायण, इनको देवात्मा का टाइटल मिला, देवी देवता। और उन देवी देवताओं को भी निर्माण करने वाला, लेकिन जन्म मरण में न आने वाला, संसार को जब जब जरूरत होती है तब आकर के इस सारे संसार को बदलने वाला वो है परमात्मा।
आप सभी देखो, हमारे भक्ति में एक ऐसी मूर्ति है जिसको ना आँख है, ना कान है, ना पैर है, शरीर का कोई भी हिस्सा नहीं है, ऐसे एक मूर्ति है। है? कौन सी मूर्ति है वो? ऐसे गोलाकार शिव। तो शिव के लिए क्या कहते हैं? शिव भोला है। भोला माना वो ये नहीं देखता है कि ये दुनिया बहुत गंदी हो गई है, बच्चे बहुत स्ट्रेस में आए हैं, बच्चे बहुत बुरा काम कर रहे हैं, कुछ नहीं देखता है। वो आता है और हम सबको मार्ग प्रदर्शना करके हमें इन तमोगुण से सतोगुण की ओर ले जाता है। उस परमात्मा को अमरनाथ भी कहते, पाप कटेश्वर भी कहते, सोमनाथ भी कहते। बारह ज्योतिर्लिंगम प्रसिद्ध है। मूर्ति एक है, नाम अलग अलग है, क्योंकि भगवान यदा यदा ही धर्मस्य, धर्म की ग्लानि जब होती है तब एक बार आता है, सारे काम करता है। और अभी आप लोगों को सुनाते हुए बहुत अच्छा लग रहा है। आप सभी सिंसियर लोग बैठे हैं, रियल एस्टेट वाले बैठे हैं, है ना? तो मैं आपको रियल बात बताती हूँ कि पुनः ईश्वर का काम स्वयं आकर के इस धरा पर प्रजापिता Brahma Kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के द्वारा 1937 से शुरू हो गया है। तो परमात्मा आकर के क्या सिखाते? तीन बातें। वो कहते दुख का मूल क्या है बच्चे? दुख का मूल विस्मृति है, आप भूल गए। दुख का मूल विकारों के वश किए हुए कर्म है। दुख का मूल तामसिकता है। और ये कारण बताते हुए वो फिर कहते हैं कि आप आत्मस्मृति में आ जाओ, मुझे याद करो, मेरे से ये जोड़ो।
क्योंकि कहा जाता है जैसा सोचोगे वैसा बनोगे। सबका मूल सोच। तो परमात्मा हम सभी को रियल सोच देते हैं, जो हम रोज पंद्रह बीस मिनट करते हैं। फिर कर्म करते हुए भी हम इस कॉन्शियस में रहते कि मैं भी एक चेतना हूँ और आप भी एक चेतना है और हम सब परमात्मा की संतान है। तो स्वयं के, जिसको हम कहेंगे सेल्फ रियलाइजेशन, स्वचिंतन, स्वचिंतन करते हुए परमात्मा चिंतन करते हैं तो परमात्मा की शक्ति हमारे अंदर आ जाती है। जैसे बाहर में एक खंबा है, उस पर वायर आई हुई है, इलेक्ट्रिसिटी आई है, अंदर लेनी है तो आपको तार जोड़नी पड़ती है। जैसे तार जोड़ी, आपके घर में लाइट आई। इसी प्रकार ये मन की वायर परमात्मा से जोड़ते हैं तो उसकी शक्ति आ जाती है। तो आप सभी जब ये मेडिटेशन करेंगे, मेडिटेशन का अर्थ ही क्या है? ऑल अटेंशन विदाउट टेंशन। नहीं तो लोग क्या बोलते हैं, योगा करेंगे फिर आपका ध्यान हट जाएगा कर्म के ऊपर। नहीं, योगा कर्मसु कौशल्यम, कर्म की कुशलता आती है योग के द्वारा। क्योंकि योग में हम समझ जाते हैं मैं कौन, मेरा कौन और क्या रॉन्ग है, क्या राइट है, राइट को कैसे पकड़ना है, रॉन्ग को कैसे छोड़ना है। राइट करते जाते करते जाते करते जाते तो लाइट बन जाते। देखो हमारे हाथ से अच्छा काम होता है तो आनंदित होते हैं ना, और जाने अनजाने कुछ ऐसा वैसा हो जाता है तो भारीपन आ जाता है ना, नेचुरल आता है वो। तो ये परमात्मा सिखाते हैं कि तुम रियल में आ जाओ। आप सभी रियल इस्टेट वाले, रियल इस्टेट क्या है हमारी? शांति।
हम्म। कहते हैं ना, शांति सबसे बड़ी शक्ति है। शांति से हमारी जजमेंट पावर अच्छी हो जाती है। राइट टाइम पर राइट डिसीजन। फिर प्यार एक शक्ति है। प्यार के लिए कहते हैं आप सारे जग को जीत सकते हो, इतनी उसके अंदर पावर है। फिर पॉजिटिविटी, सबके लिए पॉजिटिव, अच्छा होगा, अच्छा होना है, सब अच्छे हैं, बदल जाएंगे, बदलना है ना, तो पॉजिटिविटी आ जाती है। और क-, कर्मों की श्रेष्ठता, जो मैंने कहा ना, मन में शांति अपने आप आ जाती है राजयोग से। फिर ये हम हर्षित रहना अपने आप सीख जाते हैं, क्योंकि आत्मा का एक स्वरूप है सच्चित आनंद स्वरूप, वो आनंद स्वरूप है। फिर मीठे शब्द निकलना भी शुरू हो जाता है। फिर संबंधों में भी अपनापन आ जाता है, अपने है। फिर उसमें स्नेह आ जाता है, सम्मान की भावना आ जाती है, क्योंकि हर एक भगवान का बच्चा है, कम नहीं है। तो इस प्रकार रियल नॉलेज दे करके और राजयोग का अभ्यास सिखा करके इस ईश्वरीय विश्वविद्यालय के अंदर हमें वापस अपनी जो ओरिजिनल स्टेज है, निर्भय, निश्चिंत, ऐसी बनाई जाती है। तो अभी हम 10 मिनट राजयोगा मेडिटेशन करेंगे, जिसके अंदर पहले हम आत्मचिंतन करेंगे। आज हम अपना चिंतन करेंगे। आज तक किसका चिंतन किया? कभी बच्चे का किया, कभी पति का किया, कभी प्रॉपर्टी का किया, कभी प्रोग्राम का किया, कभी कंपनी के काम का किया। लेकिन आज हम करेंगे जो मैं खुद हूँ। देखो, एक कथा बताती हूँ। हनुमान था ना, हनुमान को लंका पार करनी थी, सीता को लाना था, लेकिन हनुमान ने देखा बहुत बड़ा सागर है, कैसे पार करूँ इसको मैं, एक छलांग में तो नहीं जा सकता हूँ। तो शांत हो गया। तो जाम्बुवंत ने क्या किया उसको, तुम पवन पुत्र हो, तुम ये हो, तुम ये हो, तुम ये हो, तुम जा सकते हो। तो हनुमान सुनता गया, स्वीकार करता गया, सुनता गया, स्वीकार करता छलांग मारी। ये हमारी कहानी है। हम लोग क्या बोलते हैं, अरे संसार में रहना है, स्ट्रेस तो आएगा ही, कौन है विदाउट स्ट्रेस? फिर कहेंगे गुस्सा तो आएगा ही, बिना गुस्सा कैसे चलेगा? फिर कहेंगे तेरा मेरा कुछ होगा ही, हम कोई देवी देवता थोड़ी है, है ना? ऐसे करके हम निगेटिविटी को अपना करके चल रहे हैं, लेकिन निगेटिविटी ही हमें डाउन कर रही है। तो परमात्मा हमें सच्ची बातें सुना करके जब हम वो स्वीकारते हैं तो आप उसी स्थान पर होंगे, उसी रियल इस्टेट में होंगे, उसी घर में होंगे, उसी परिवार के साथ होंगे, लेकिन आप देखेंगे मेरे अंदर कैसा एक पॉजिटिव बदल, कैसी एक प्रसन्नता, कैसी एक शांति, कैसे मेरा सोचने का ढंग बदलता जा रहा है। तो इस प्रकार आप सभी को हम यही रिक्वेस्ट करेंगे, अन्य बातों के लिए जैसे हम टाइम निकालते हैं उसी प्रकार सारी बातें सारा दिन मेरे द्वारा अच्छी हो जाए, चाहे परिस्थिति प्रतिकूल हो चाहे अनुकूल हो, परिस्थिति तो परिस्थिति है, तो उसके लिए हमारी बैटरी चार्ज होना ज़रूरी है। तो बैटरी चार्ज करने के प्रोसीजर को योगा कहा जाता। ओम शांति।